नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रावण CLC Sikar से, मेरे साथ हैं मेरे फिजिक्स की सीनियर फैकल्टी सुखदेव सर। तो सुखदेव सर, आज हम NEET दो हज़ार तेईस का PHYSICS ECHO की जो हमारी टेस्ट सीरीज है, जिसका बड़ा इंतजार होता है, जैसे बायोकेम खत्म होती है बच्चे कहते हैं इको फिजिक्स कब स्टार्ट करोगे, तो आज सत्रह मार्च, आज हम शूट कर रहे हैं सत्रह मार्च दो हज़ार तेईस को, किसके लिए?
तेईस
सात मई दो हज़ार तेईस के लिए। आओ बच्चों देखते हैं। और इन सत्रह मार्च से लेके अब आपके अगले जो भी टेस्ट हैं उन सब का सॉल्यूशन CLC Sikar के यूट्यूब चैनल पे रहेगा। ओके डियर, आ जाएं। तो पहला टेस्ट सत्रह मार्च का है। आप देखें हमने पूरी फिजिक्स को छह टॉपिक बनाया है। अब ये मजबूरी है, लास्ट हमने बारह किए थे, आज छह करने पड़ेंगे क्योंकि पिछला एग्जाम जुलाई में था भैया, अब एग्जाम मई में आ गया।
जुलाई में
तो ये छह टेस्ट होंगे, प्रत्येक टेस्ट में पचास क्वेश्चन आएंगे, सारे पेपर एनसीईआरटी बेस्ड हैं, फिफ्टी परसेंट न्यूमेरिकल होंगे, फिफ्टी परसेंट थ्योरी होंगे। हर पेपर का सॉल्यूशन हमारे यूट्यूब चैनल पे रहेगा। ये चलेगा सत्रह मार्च से लेके पुत्र चौबीस मार्च तक।
चौबीस
इसके जस्ट बाद हमारा स्टार्ट हो जाएगा DIAMOND Test Series, जो तीस अप्रैल से चलेगा, बाईस अप्रैल तक तो चलेगा पार्ट टेस्ट।
चार
उसके बाद आप देख रहे हैं हम फुल सिलेबस दंगल बोलते हैं, चार मई तक हमारे टेस्ट चलेंगे। तो डियर आपके सामने है, सत्रह मार्च से लेके चार मई तक आप एंगेज रहेंगे। अब इस टेस्ट सीरीज को बच्चा ज्वाइन कहां कहां कर सकता है, तो आप देखो SIKAR, अलवर, जयपुर, कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार, ये अपने ऑफलाइन सेंटर हैं। सबके हेल्पलाइन नंबर दिए हुए हैं, आप यहाँ कॉल कर सकते हैं। ऑनलाइन पूरे देश में आप कहीं भी ज्वाइन कर सकते हैं। फिर एक फीस की बात आती है, तो ऑफलाइन की फीस है तीन हजार रुपये, ऑनलाइन की फीस है पंद्रह सौ रुपये। हाँ, अपना जो सक्सेस अचीवर की छह बुक्स हैं वो फीस में शामिल है, पहले नहीं थी पर बच्चों की डिमांड थी, तो हमारी छह किताबें, दो बायो की, दो केमिस्ट्री की, इको फिजिक्स, एक पीवाई क्यू, तेरह से लेके बाईस तक, वो सारा इस फीस में इंक्लूड है। ओके डियर, तो आप जुड़े CLC की टेस्ट सीरीज के साथ और दो हज़ार तेईस सात मई की शाम अपनी सुखद बनाएं। तो चलो बात शुरू करते हैं डियर, आए भाई। तो पहला क्वेश्चन देखें, तो शुरू करें सुखदेव सर, तो स्टार्ट करें। वो कहता है दो केजी मास की वस्तु का वेग फलन टी के साथ v की वैल्यू वे है, बताओ आरोपित फोर्स क्या है टी एक दो सेकंड पे। तो जैसे फोर्स की बात आई तो फोर्स का मास्टर फॉर्म होता है F equal to M A, और अपन जानते हैं ए एम दिया ए नहीं दिया हुआ, बट हम जानते हैं जब एस के दिया हुआ हो, एस को एक बार डिफ्रेंशिएट करते हैं तो क्या बनता पुत्र, वी बन जाता है।
M A होता है, वी बन जाता है,
और यदि आपका वी दिया हुआ हो, उस वी को एक बार फिर आप करते हैं डिफ्रेंशिएट तो उसका क्या बन जाएगा, ए बन जाएगा।
ए बन जाएगा, बिल्कुल
बोलो हाँ ना। तो अपन इस v का करते हैं डिफ्रेंशिएशन, तो आप इसका करें डिफ्रेंशिएशन तो ये क्या बनेगा पुत्र, dv बाई डी टी, इसका नाम क्या होगा, ए।
डिफरेंशिएशन कर ए बन जाएगा,
तो ये तेरा टू टी है तो क्या बच गया, टू आई कैप, और ये टी स्क्वायर है तो तेरा क्या बच गया, two T J.
एक्सेलरेशन ए हो जाएगा, two T J
Colour change कर लें पेन का ताकि दिक्कत नहीं आए। ओके डियर, यहां तक बात होगी, बस ये ए हो गया। इसको m से मल्टीप्लाई कर दे तो m कितना डियर, दो, ये दो से मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, फोर आई cap, ये दो से मल्टीप्लाई होगा और टी की वैल्यू दो पुट करनी पड़ेगी यहां पर, तो टी इक्वल टू दो सेकंड, तो दो और दो चार, चार और दो आठ जे।
four I four I K आठ।
ये ले पुत्र, सिंपल सा क्वेश्चन है और ये मेडिकल में बहुत बार आया, फोर आई प्लस आठ जे, न्यूटन तो रहेगा रहेगा, तो कौन सा आंसर हो गया, पहला।
फर्स्ट आंसर करेक्ट हो गया।
तो डियर एक बड़ी सिंपल एस्पेक्ट है, क्वेश्चन में कुछ नहीं था, v दिया हुआ था, v को आप डिफरेंशिएट करें, एक्सेलरेशन बनाएं, त्वरण बनाएं, त्वरण में यदि t है तो t की वैल्यू पुट कर देंगे, उसको m से मल्टीप्लाई कर देंगे। यही NEET है सुखदेव सर, यही NEET है।
बिल्कुल
मैं बच्चों से कहना चाहता हूं कि ये क्वेश्चन मैं कुछ आपके साथ मैं भी करूंगा, बाकी कुछ क्वेश्चन हमारे सुखदेव सर भी करेंगे। मेरा मकसद इस वीडियो में आने के पीछे इतना ही है कि आप लोग यदि कॉन्सेप्चुअल पढ़ते हो तो आप आराम से क्वेश्चन कर सकते हो। और एक खुशखबरी देने के लिए मैं आया हूं, NEET दो हज़ार तेरह से दो हज़ार बाईस तक के सारे प्रश्नों का टॉपिक वाइज हम आपको video free of cost YouTube पे डालना स्टार्ट हो जाएंगे। पहला वीडियो बाईस तारीख को फर्स्ट नवरात्रा है, उस दिन आपको मिलेगा और उसके करीब सोलह वीडियो बनाएंगे और सोलह दिन लगातार पीवाईक्यू जो पहले भी डाल रखे हमने, कोरोना में डाले थे, याद कर आप घर पे थे, अपन डिस्कस कर करके उनको सोल्व करके सब डालते थे। तो बाईस मार्च नवरात्रा फर्स्ट है, तब से लेके पंद्रह अप्रैल तक हम आपको सोलह के सोलह वीडियो दो हज़ार तेरह से NEET दो हज़ार तेरह से NEET दो हज़ार बाईस तक के पीवाईक्यू को topic wise YouTube free of cost, क्योंकि सबसे बड़ा स्टूडेंट होता है CLC के लिए।
सही बात।
ओके डियर, सेकंड क्वेश्चन पे आए। सेकंड क्या कहता पुत्र, देख वो कहता चालीस केजी मास की कोई गोली नब्बे मीटर पर मीटर स्क्वायर की चाल चलती हुई लकड़ी की किसी भारी गुटके में प्रवेश करती है, इतना सेंटीमीटर दूरी के बाद रुक जाती है। देख भाई एक सिंपल सी कहानी है सुखदेव पुत्र, गोली यहां फंसी और यहां जाके रुक गई, तो इसका यहां कोई u होगा और v ऐसे मामले में क्या होता है, जीरो होता है।
जीरो होता है,
रुक गई इसका मतलब जीरो है।
जीरो
गोली अंदर धस गई तो पूरी गति का a क्या रहेगा, कांस्टेंट। हम जानते हैं न्यूटन के समीकरण लगाए कब सकते हैं, जब ए कांस्टेंट हो।
कांस्टेंट, एक्सेलरेशन नहीं है तो
अगली बात और सुन ले, यदि ए कांस्टेंट नहीं है तो NEET का सिलेबस भी नहीं है, फिर तो क्या बन गई वो I T बन गई।
नहीं है।
अपने I T तैयारी नहीं करवानी है, वो अलग लोग हैं, अलग व्यवस्थाएं हैं। तो आप यू प्रवेश करेगी, v क्या हो गया, जीरो। अब अगला साहब कहता है कि नब्बे मीटर पर सेकंड की चाल से प्रवेश कर रही है, प्रवेश कितना है नब्बे से, v क्या है zero, और उसके ऊपर डिस्टेंस कितनी तय की साठ।
You you ninety दे रखा है, zero
तो यार देखते देखते पता लग जाएगा v square equal to u square minus, minus क्यों, क्योंकि रिटार्डेशन है, तो plus तो किसका होता है, तो ओके dear, तो v square equal to u square minus two s.
minus two retardation S
ओ पुत्र v क्या है जीरो, तो तेरे सामने u square equal to क्या आया to S.
zero है, to A S, एस निकाल लेंगे, अच्छा ए निकालेंगे,
तू क्या निकाल ले इससे, एस नहीं एस नहीं ए निकाल ले, ए तो ए ए निकाल ले, तो ए इक्वल टू क्या बोल पुत्र, u square upon two s.
U square upon two S ninety
U कितना है ninety, तो नाइंटी क्या कर देंगे स्क्वायर अपॉन क्या करेंगे टू एस।
square कर देंगे,
एस बोल कितना पुत्र, point six, point six हो गया।
zero point six
आप इसको इससे मल्टीप्लाई, मतलब जीरो को उठा दो इसमें से, ठीक है। अब आप इसको कैलकुलेट करें तो ये कितना बचा डियर, फोर्टी फाइव।
फोर्टी फाइव,
इसको डिवाइड करेंगे कितने बार भाग जाएगा,
ये हो जाएगा एक सौ पचास,
एक सौ पचास, वेरी गुड। तो फोर्टी फाइव मल्टीप्लाई एक सौ पचास, तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, फोर्टी फाइव मल्टीप्लाई एक सौ पचास, तो एक सौ पचास को मैं पचास से गुणा करूं, पंद्रह पांच पिछहत्तर, आठ की सात, पंद्रह चौक साठ, साठ सात सड़सठ, इसके आप एक जीरो लगा दें, छह हजार सात सौ पचास
एक सौ सड़सठ, जीरो लगा देंगे सात सौ पचास। ये तो अपने पास आ गया, ए आ गया,
ए आ गया, ए आया तभी।
ए आया, एफ बराबर एम ए,
अब आप क्या पूछता है, फोर्स पूछता है, तो फोर्स पूछेगा तो एफ इक्वल टू क्या है dear, M A.
M A
M कितना है, फोर्टी ग्राम है, तो पॉइंट जीरो नहीं point zero four, point zero four multiply कितना पुत्र, छह हजार सात सौ पचास।
zero point नहीं चालीस ग्राम है तो point zero four, सात सौ पचास,
इसको भी चार से गुणा कर, पांच चौक बीस, आठ की दो, सात चौक अट्ठाईस और दो तीस, आठ की तीन, छह चौक चौबीस, चौबीस और तीन सत्ताईस, एक बिंदु इसकी लगा दे, दो बिंदु, टू सेवेंटी न्यूटन।
तीस, सत्ताईस,
तो आंसर क्या हो गया भैया, टू सेवेंटी न्यूटन।
थर्ड
दोस्तों ये पूरी कैलकुलेशन आपके सामने इसलिए कर रहा हूं, यहां मैंने पंद्रह से गुणा किया, जीरो अपना बाद में लग जाता है, यहां मैंने चार से गुणा किया, फिर अपना चेंज हो जाते हैं।
सिंपल,
तो ये कैलकुलेशन आपको करना आना बहुत जरूरी है। बोलो हाँ या ना।
बिल्कुल बिल्कुल
भैया हमें तो पढ़ाई छोड़े कई साल हो गए, सुखदेव ने कहा बहुत साथ चलो, मैंने कहा चलो हमारी भी कुछ मेमोरी काम दे लेते हैं पुरानी, बाकी अगले क्वेश्चन आपको सुखदेव सर कराएंगे, एक बार हम भी कुछ अपनी बात कर लेते हैं आपसे। और ये मेरा फिर कमिटमेंट है, NEET दो हज़ार तेरह से NEET दो हज़ार बाईस तक के सारे टॉप वो करीब करीब सारे वीडियो मैं दूंगा बना के।
बिल्कुल,
सब साथियों ने कहा वो एक बार फिर से अपलोड कर दो, क्योंकि कोरोना में उसका बड़ा क्रेज आया था याद कर, फर्स्ट वीडियो पे तो नब्बे हजार व्यू है अपने।
नब्बे हज़ार,
ओके डियर, तो एक बात करना चाहूंगा मैं, सभी लोग CLC SIKAR के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप थर्ड क्वेश्चन पे आए, थर्ड क्वेश्चन पे आए, थर्ड क्वेश्चन पे आप देखें तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। एक रुपए के दस सिक्के किसी मेज पे एक के ऊपर एक रखे हुए हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ये आपकी मेज हो गई।
दस हो गया,
ठीक है डियर, अब कहता प्रत्येक सिक्के द्रव्यमान एम है, तो छठा सिक्का नीचे से गिने, तो एक बार कलर चेंज कर लें थोड़ा सा इसका, ये कलर चेंज करें तो ये देख डियर, एक दो तीन चार पांच, ये छठा सिक्का हो गया। तो कहता है नीचे से गिरे तो सातवें सिक्के पर, इस सिक्के पर कितना प्रतिक्रिया बल लगेगा भैया, चार सिक्के ऊपर हैं तो फोर एम जी हो गया।
फोर एम जी हो गया, बिल्कुल
बोल हाँ या ना। तो यार मेरे कंप्यूटर जो चालू हो रहा है तो जो लड़का साल भर पढ़ता है उसकी क्या दिक्कत है भाई, हम तो सोलह पढ़ाना छोड़ दिया था हमने, ये तो कोरोना में थोड़ा सा वो गुरुनीति वगैरह में आ गए थे। इसलिए मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया जाए ना तो शायद आप जिंदगी मात नहीं खाता है।
नहीं खाता
आगे चले पुत्र, आपका चौथा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन फ्रिक्शन का है, तो बिल्कुल आप इस क्वेश्चन को सुखदेव सर आप इसको कंप्लीट डिस्कस करें।
देखो ये क्वेश्चन कह रहा है कि एम द्रव्यमान का कोई गुटका किसी खुरदरे नतल पर विराम में है, सतह का गुटके के मध्य घर्षण गुणांक कितना है म्यू है, क्षैतिज से नतल के किस नतिकोण पर गुटका नीचे की तरफ फिसलना स्टार्ट कर देगा।
बिल्कुल म्यू है,
तो ये तो बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है अपना, mu equals to tan theta वाला।
वो ये वो है mu tan theta, standard formula है।
बिल्कुल
और जिसको ये नहीं आता है ना उसको फिर मेरे हिसाब से NEET की तैयारी का हक ही भी नहीं है भाई।
बिल्कुल सही बात,
Mu equal to tan theta fix, सबको याद होता है।
सबको सबको याद होता है। बिल्कुल नीचे एम जी साइन थीटा और ऊपर की तरफ म्यू जी कॉस थीटा लगाना है।
आप एक बार बना दो इसको, चल बना दो तो बच्चा खुश हो जाए।
चलो देखो इस प्रकार से ये अपने पास एंगल थीटा हो गया, ये ब्लॉक है, इसका मास एम है, तो नीचे की तरफ क्या लगता है एम जी साइन थीटा लगता है।
बिल्कुल
कंपोनेंट्स लेना सबको डेफिनेटली आता ही है।
हाँ,
इधर की तरफ एम जी कोस थीटा हो गया, नॉर्मल के बराबर हो जाएगा।
अपन थोड़ा इसको ए अपन एक काम करें, कलर चेंज करके इसको थोड़ा ऐसा बना दें, ए ये ले
बिल्कुल ये चीज़ होगी।
ये ले,
तो फिर उसके बाद यहाँ पे इधर की तरफ लग जाएगा एम जी लग जाएगा, और ये एम जी साइन थीटा कर दिया अपन ने, तो इधर की तरफ क्या हो जाएगा एम जी कोस थीटा, और ये एम जी कोस थीटा ये नॉर्मल को बैलेंस कर देगा।
एम जी लग जाएगा, बैलेंस करेगा,
और फिर उसके बाद इधर की तरफ लग जाएगा फ्रिक्शन, और फ्रिक्शन होता है म्यू इंटू एन होता है, तो अपन लिख देंगे फ्रिक्शन एफ हो गया।
म्यू इंटू एन होता है, ठीक है,
तो एफ इक्वल टू क्या देगा आपके पास म्यू इंटू एन, और N equal to M G cos theta देगा,
N M G cos theta हो जाएगा,
तो mu M G cos theta देगा। और जो क्रिटिकल कंडीशन है उसके अंदर इन दोनों को अपन बराबर कर देंगे, एम जी से एम जी को काट देंगे तो mu equal to tan theta बन जाएगा अपने पास,
बराबर करेंगे, बैलेंस करेंगे, ठीक है, यस। तो एम क्या बन गया, mu equal to tan theta हो गया।
tan theta.
इसको बैलेंस करो, इक्वेशन दूसरी भी लिखो,
तो थीटा बिल्कुल, तो इक्वल टू हो जाएगा आपके पास M G sine theta,
sine theta, बस बस।
M G से एम जी को काट देंगे अपन तो
तो ये ये कोस नीचे चला जाएगा तो टेन बन जाएगा, mu equal tan theta.
हाँ tan theta, और theta equal to tan inverse में।
इसमें सबसे प्यारी बात सुखदेव सर कि ये जो आपने कंपोनेंट बनाया है ना, ये वास्तव में बहुत प्यारा है।
बिल्कुल
ये I think medical में NEET के बच्चे के लिए बहुत प्यारी चीज है। मैं चाहूंगा एक पेज खाली किया जाए, एक पेज खाली करके पुत्र आप इस चीज को, मैं चाहूंगा इस बच्चे को ढंग से एक्सप्लेन करें, पूरे एंगल बनाते हुए। आप अपनी आपकी राइटिंग बहुत सुंदर है।
बिल्कुल। देखिए यहाँ पर अपने पास इंक्लाइंड प्लेन है, ये वाला एंगल थीटा हो गया।
थीटा,
अब यहाँ पर अपन क्या करते हैं, एक ब्लॉक रख देते हैं, इस ब्लॉक का मास एम हो गया।
यस सर, एम हो गया,
अपन जानते हैं कि M G vertical downward direction लगता है, तो नीचे की तरफ हमने लगा दिया इस प्रकार से एम जी लगा दिया।
एम जी,
अब इस एम जी के दो कंपोनेंट्स अपन बनाएंगे, तो एम जी का एक कंपोनेंट तो हो जाएगा परपेंडिकुलर और एक हो जाएगा इस इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग हो जाएगा।
यस। इसके थोड़ा सा अपन
हाँ बिल्कुल एंगल डिफाइन कर देंगे।
एंगल डिफाइन कर दो इसके आप,
ये वाला एंगल अपने पास है थीटा हो गया, तो ये कितना हो जाएगा नाइन्टी माइनस थीटा हो गया, क्योंकि ये वाला एंगल नाइन्टी बन रहा है, तो ये अपने पास है थीटा बन गया, और ये एम जी हो गया, तो इसको अपन लिख सकते हैं M G cos theta
हाँ नाइन्टी होता है, थीटा बन गया। तो ध्यान दो, ये थीटा है, ये बहुत जरूरी मेडिकल, ये थीटा, ये नाइन्टी, ये क्या बचा ninety minus theta, तो ये अपना आप के पीछे थीटा, क्योंकि दोनों लंबू होते हैं, तो ये कंपोनेंट क्या है, M G cos theta.
ninety minus theta हो गया, M G cos theta
तो एम जी कोस थीटा जो ये कंपोनेंट है और ये कंपोनेंट जो है वो
ये ये भी एम जी कोस थीटा बन जाएगा नॉर्मल, बिल्कुल।
बन जाएगा बस।
और ये एम जी साइन थीटा हो गया इसके परपेंडिकुलर, और इधर की तरफ अपन नॉर्मल लगा देंगे,
यस, नॉर्मल लगा देंगे, उधर फ्रिक्शन लगा देंगे।
बिल्कुल। अब यहाँ पे जो ब्लॉक है इस नत्तल के लंबवत इधर की तरफ कोई गति नहीं कर रहा है, तो इस कारण से अपन एन को एम जी कोस थीटा के बराबर लिख देंगे यहाँ पे,
मैं कर देता हूं, ले N equal to M G cos theta कर देते हैं
cos theta हो गया, कोस थीटा हो गया। अब एम जी साइन थीटा इसको नीचे की तरफ खींचेगा तो फ्रिक्शन इस पे लग जाएगा इस प्रकार से ऊपर की तरफ, एफ हो गया।
ऊपर की ओर, वो म्यू जीता है,
और अपन जानते हैं एफ इक्वल टू क्या था, म्यू इंटू एन होता है,
mu into N, mu into N होता है, ये दोनों इक्वल है।
एन होता है, एन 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 की value m g cos theta put कर देंगे अपन,
एक मिनट एक मिनट पुत्र, ये ले mu m g cos theta बस, और ये दोनों इक्वल होंगे, कौन कौन,
m g cos theta हो गया, दोनों इक्वल हो जाएंगे, m g sine theta mu m g cos theta,
and M G, ये साइन थीटा है कोस थीटा, इनको बराबर कर देंगे तो ये mu G M G M G cut जाएगा, mu equal to tan theta.
हाँ हाँ Tan theta, बिल्कुल
तो ये एक बहुत अच्छा सा कार्यक्रम रहता है आपका। तो बच्चों हमारा काम केवल पेपर को डिस्कस करना, केवल सॉल्यूशन करना नहीं है, उसके कॉन्सेप्ट भी क्लियर करना है। फिर इसको आप एक बार देख सकते हैं, अच्छी चीज है। आगे चले डियर, फिर वो बंदर वाला क्वेश्चन बड़ा प्यारा सा है कि पचास केजी द्रव्यमान का कोई बंदर किसी द्रव्यमान रहित रस्सी पर चढ़ता है तो अधिकतम पाँच सौ न्यूटन का तनाव सहन कर सकता है, तो किस परिस्थिति में रस्सी टूट जाएगी?
बिल्कुल
कॉमन सेंस के बाद जितना जल्दी टूटेगा तो टी बराबर, इसमें वही कंपोनेंट टी बराबर एम जी प्लस ए, बस सीधी सी बात है।
ए लगा देंगे,
दो फोर्स लगेगा ना, टी बराबर M G plus M A, आप यूं भी कह सकते हैं एम बाहर निकाल लो और जी प्लस ए।
M A ए कर देंगे, बिल्कुल।
थोड़ा सा इसको आगे बढ़ा दें आप सर,
तो यहाँ पे अपने को जो एम है उसकी वैल्यू दे रखी है चालीस दे रखी है, तो एम की वैल्यू दे रखी है चालीस दे रखी है, जी अपने को दस दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, और ए अपने को निकालना है, तो टी टी अपने को दे रखा है पाँच सौ दे रखा है, तो यहाँ से अपने पास में कितना हो जाएगा, काट देंगे तो साढ़े बारह हो गया, two point five two point five हो गया, टू पॉइंट फाइव हो गया।
चालीस जी दस होता ही है, ए निकालना है, टी अधिकतम क्या पाँच सौ, बस आप इसको इससे काट दे, ये साढ़े बारह, साढ़े बारह गया ढाई बच गया, टू पॉइंट फाइव हो गया,
तो जब बंदर पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से ऊपर चढ़ता है तो ये तो एक्सेलरेशन है वो टू पॉइंट फाइव से ज़्यादा हो गया, तो इस केस पर रस्सी टूट जाएगी, और नीचे उतरेगा तो टूटने का सवाल ही नहीं है क्योंकि T equals to m g minus A बन जाएगा।
ठीक है, हाँ ठीक है, सही है, सही है,
और फिर उसके बाद में जब एक समान चाल से ऊपर चढ़ता है तब तो ए जीरो हो जाएगा, तो टी एम जी के बराबर हो जाएगा, तब भी नहीं टूटेगा।
हाँ सही है, ठीक है,
और जब बंदर गुरुत्व के अधीन स्वतंत्रतापूर्वक नीचे की तरफ गिरेगा तब भी नहीं टूटेगा, ठीक है।
ठीक है,
तो इस केस में ये फर्स्ट ऑप्शन अपना करेक्ट चला जाएगा।
कि वो कहता है कि किस पर रस्सी टूट जाएगी, तो ढाई से ज्यादा हो गया है,
हाँ, तो एक्सेलरेशन है वो टू पॉइंट फाइव से अगर ज़्यादा हो जाएगा तो इस केस में रस्सी टूट जाएगी, बिल्कुल
ज्यादा हो गया तो टूट गया। यस सर, आगे चले बच्चों, समझ रहे हो आप लोग, इस प्रकार से ये क्वेश्चंस बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल हैं। आगे ले, अब ये तो बड़ा प्यारा क्वेश्चन है भाई, ये तो एक्चुअल में लाइन खींच के इसको ढंग से क्वेश्चन करें अपन, ये बहुत प्रिय सा प्रश्न लगता है कि किसी ट्रक का पिछला हिस्सा खुला है और चालीस के जी द्रव्यमान का कोई बक्सा खुले सिरे पांच मीटर दूर रखा है, बक्से और सतह के बीच मध्य घर्षण दे रखा अगले ने, ट्रक विराम से प्रारंभ करके इतने मीटर पर त्वरण से सीधी सड़क पे चलता है, तो प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी तक चलने पे बक्सा ट्रक से गिर जाएगा।
नीचे गिर जाएगा,
एक सीन देखो, एक ट्रक है, बक्सा पड़ा है, वो खिसकते खिसकते ना बक्सा खिसकते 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 गिर जाता है, पर फ्रिक्शन है तो थोड़ा सा उसको वो विरोध करेगा, फर्श चिकना होता तो तुरंत गिर जाता।
बिल्कुल।
आप सोल्व करें सर इसको,
देखिए यहाँ पे अपन एक काम करेंगे कि जो ट्रक है ना, इस ट्रक एक प्रकार का नॉन इनर्शियल रेफरेंस फ्रेम हो गया, तो इसके रेस्पेक्ट में इसका अपन एफ बी डी बनाएंगे। तो पीछे की तरफ अपने को शूडो फोर्स लगाना पड़ेगा क्योंकि ट्रक आगे की तरफ एक्सेलरेट हो रहा है।
यस।
तो जैसे मान के चलिएगा ट्रक है, यहाँ पे अपन ने ब्लॉक रख रखा है, ये एम हो गया, तो नीचे की तरफ एम जी लग जाएगा।
यस, सही है। यस,
अब यहाँ पे पीछे की तरफ इस पे लग रहा है शूडो फोर्स लग रहा है, तो इसको अपन आगे जा रहा है, ट्रक आगे ट्रक आगे जा रहा है, तो आगे की तरफ ट्रक का एक्सेलरेशन है, तो पीछे की तरफ शूडो फोर्स लग गया, एम ए लग गया।
ट्रक किधर जा रहा है? ट्रक इधर जा रहा है, वो दिशा बता दो, ट्रक इधर जा रहा है, एम ए लग गया,
अब यहाँ पे इस एम ए की टेंडेंसी होती है इस बक्से को पीछे की तरफ खींचने की, तो फ्रिक्शन इसका अपोज करेगा, तो फ्रिक्शन लग जाएगा आगे की तरफ, ये अपने पास एफ हो गया, और नीचे की तरफ ऑब्वियसली एम जी लग ही रहा है, और एम जी नॉर्मल से बैलेंस हो जाएगा, तो N equal to M G हो गया।
एफ, यस,
तो फ्रिक्शन अपन लिख सकते हैं म्यू इंटू एन हो गया, और म्यू इंटू एन कितना देगा आपके पास, एम जी हो जाएगा।
एन हो गया।
अब अपन
और म्यू की क्या दी है देखना, point एक फाइव है, और एम का मान पुत्र पाँच,
म्यू की वैल्यू दे रही है zero zero point one five होगी, एम की वैल्यू की अपनी को जरूरत नहीं है, वैसे चालीस के जी दे रखा है और एम तो कट ही जाएगा, कट जाएगा, वो तो एक्सप्रेशन निकालेंगे तो।
हाँ कट जाएगा, कट जाएगा लेकिन ठीक है, हाँ
तो यहाँ से अपने पास में चालीस हो गया और इंटू जी, जी कितना देगा दस हो जाएगा, ठीक है ना।
ठीक है,
और एम ए की वैल्यू अपन फाइंड आउट कर लेते हैं, तो कितना देगा चालीस इंटू दो कितना देगा एटी आ जाएगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
तो ये अपने पास एटी आ गया, और ये कितना हो जाएगा चालीस इंटू चार सौ, ये आ जाएगा सिक्सटी आ गया, सिक्सटी आ गया।
सिक्सटी आ गया डियर, ठीक है,
तो वो सिक्सटी है, ये एटी है, बीस नेट फोर्स पीछे की तरफ आ गया।
बीस हो गया बस,
तो इसका एक्सेलरेशन निकालेंगे तो ए इक्वल टू कितना बन जाएगा eighty minus sixty equal to twenty, और twenty by forty equal to one by two आ गया, ये इसका एक्सेलरेशन आ गया।
हाँ वन बाई टू आ गया। यस सर,
यानी इस ट्रक के रेस्पेक्ट में आपका जो बक्सा है वो पीछे की, हाँ बस इससे चल रहा है, पीछे की तरफ वन बाई टू से चल रहा है।
वो पॉइंट वहां से ए है, ठीक है,
अब पाँच मीटर की डिस्टेंस इसको ट्रेवल करनी है तो कितना टाइम लगेगा वो अपन निकाल लेते हैं।
सही है।
तो
पांच मीटर क्यों? क्योंकि बक्सा पांच मीटर पीछे है, पांच मीटर आते गिर जाएगा, सीधी सी बात है।
पाँच मीटर पीछे, तो यहाँ से S equal to U T plus half A T square लगा देंगे, तो अपन लिख देंगे एस इक्वल टू एस कितना देर का पाँच देर का है, you zero देगा, और हाफ ए कितना देर का अपने को वन बाई टू देर का है, और टी स्क्वायर, यहाँ से अपन टी स्क्वायर की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं, तो टी स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा बीस आ गया।
लिखो पांच जीरो है, टी स्क्वायर, ठीक है, ठीक है,
अब इतना ही टाइम मिल जाएगा इस ट्रक को आगे चलने में, तो इतने टाइम में ट्रक कितना आगे चल जाएगा, ट्रक का जो एक्सेलरेशन है वो कितना देर का है दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर।
ये सही है, दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर है,
तो ट्रक की डिस्प्लेसमेंट अपन निकालेंगे, displacement of a truck equal to U T zero इसका, तो हाफ एक्सेलरेशन ऑफ ट्रक ये अपने को दो देर का है, और टी स्क्वायर कितना देगा बीस हो जाएगा, दो से दो को काट देंगे तो अपने पास बीस मीटर इसका आंसर आ जाएगा, ये बीस मीटर इसका आंसर आ गया।
yes, हाँ वो बीस देर का, बस, तो फिर बीस बीस मीटर आ गया, येलो डियर। तो ये मतलब ये अच्छा क्वेश्चन था अपने आप में, इसमें बहुत सारी चीजें आ गई।
अच्छा क्वेश्चन
तो प्लीज सॉल्यूशन जो लोग देख रहे हैं वो प्रॉपरली टीचर क्या बोल रहा है उसको फॉलो करें। भाई ट्रक था, आप सीन देखें कि ट्रक उधर जा रहा है तो अपन जानते हैं कोई चीज आगे खिसकती है, सामान ऐसे पीछे खिसकता है,
पीछे सकता है बिल्कुल।
लेकिन फ्रिक्शन उसका विरोध कर रहा है, तो इससे आपने इसका परिणामी फोर्स निकाल लिया, उससे फिर आपने ए निकाल लिया, ए के बाद इसका अपन ने टी निकाल लिया, टी निकाल के अपने वैल्यू पुट कर दी।
टी निकाल, बिल्कुल।
ओके thank you. आगे चले क्वेश्चन नंबर छह, आप ये फिर आ जाओ, फ्रिक्शन पे क्वेश्चन है,
देखो यहाँ पे ये कह रहा है कि किसी वस्तु को किसी खुरदरे नत समतल जिसका घर्षण गुणांक कितना म्यू है पर ऊपर की ओर खींचकर गतिशील करवाने के लिए आवश्यक न्यूनतम बल कितना एफ वन है, जबकि वस्तु को नीचे की ओर फिसलने से रोकने के लिए आवश्यक बल कितना एफ टू है।
एफ वन है, एफ टू है,
अब यहाँ पे अपने को देखो थोड़ा सा समझना पड़ेगा फ्रिक्शन का कंसेप्ट। जो फ्रिक्शन होता है स्टैटिक फ्रिक्शन, वो क्या करता है, जो गति की प्रवृत्ति उसका विरोध करता है, टेंडेंसी ऑफ मोशन का अपोज करता है। तो यहाँ पे अपने को ये भी देखना पड़ेगा कि फ्रिक्शन अब वो कौन सी डायरेक्शन लग रहा है। तो देखो यहाँ पे मैं एक इंक्लाइन प्लेन बना देता हूँ कि अपने पास है थीटा, अब एम ब्लॉक है।
पेज खाली कर दो आप, यस
अब यहाँ पे ये कह रहा है कि अपन इसको ऊपर की तरफ खींचते हैं, तो ऊपर की तरफ खींचेंगे तो फोर्स अपने को लगाना पड़ता है, एफ वन लगाना पड़ता है।
F one.
तो इस केस में नीचे की तरफ एक तो फोर्स लग रहा है एम जी साइन थीटा, जो कि अपन कंपोनेंट, ये तो ध्यान रखना
अब ये तो याद रखने पड़ेंगे, ये एम साइन थीटा, हाँ शर्त ये कि कोण यहीं से होना चाहिए, कई बार बावड़ा आता है कोण वहां से दे देता है, तो फिर इसको फिर नाइन्टी माइनस थीटा करना पड़ता है, ये ध्यान रखना चीज का, ये कई बार बावड़ा बढ़ाता है, शायद दो हज़ार इक्कीस में बनाया था क्वेश्चन बावड़ा किसी में, हाँ
ये, हाँ बिल्कुल बिल्कुल तो अब इसको अपन ऊपर की तरफ गति करवा रहे हैं तो एम जी साइन थीटा भी नीचे लग रहा है और मोशन ऊपर की तरफ है तो फ्रिक्शन भी नीचे की तरफ लग जाएगा।
सही। हम्म
तो फ्रिक्शन भी ये भी अपने को क्या विपरीत लगता है।
फ्रिक्शन हमेशा गति के विपरीत लगता है,
तो इसको अपन बोलेंगे mu m g cos theta, ये भी अपन याद कर चुके हैं।
cos theta, यस,
तो यहाँ पर अपने पास में जो एफ वन है इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, M g sine theta plus mu cos theta.
m g sine theta plus mu cos theta, yes
अब एक बात अपने को ये कह रहा है कि इसको नीचे की तरफ फिसलने से रोकने के लिए आपको फोर्स लगाना पड़ता है, एफ टू लगाना पड़ता है।
यस,
इसका मतलब ये हुआ कि अगर इस ब्लॉक को आपने छोड़ दिया तो ये ब्लॉक अपने आप नीचे की तरफ स्लाइड कर जाएगा, तो इसको अपने को रोकना है।
hmm hmm
तो अपने को इसका दूसरा डायग्राम बनाना पड़ेगा यहाँ पे।
यस,
तो ये अपने पास है थीटा हो गया, ये एम हो गया, इस पर लगता है नीचे की तरफ क्या लगता है, एम जी साइन theta लगता है।
वो एम जी साइन थीटा,
अब अपन एक बार फोर्स नहीं लगाते हैं, एक बार इस पर फ्रिक्शन लगता है ऊपर की तरफ, ये देखा आपके पास mu m g cos theta, ये ऊपर की तरफ फ्रिक्शन लग गया।
सही है, cos theta, ठीक है,
अब यहाँ पे definitely m g sine theta है वो mu m g cos theta से बड़ा है, तभी नीचे की तरफ स्लाइड कर रहा है।
सही है, सही
अब अपने को इसको रोकना है, तो रोकना तो जो डिफरेंस है उसके बराबर फोर्स अपने को एफ टू यहाँ पे लगाना पड़ेगा।
लगाना पड़ेगा।
तो
तो एफ टू तेरा हो जाएगा
M G sine theta, हाँ m g sine theta
mu म्यू सॉरी म्यू नहीं, m g sine theta minus mu m g cos theta, yes.
minus mu m g cos theta, cos theta हो गया। ठीक है, एक बार थोड़ा सा क्वेश्चन दिखा दो।
अब क्वेश्चन निकालो वापस, अब एफ और एफ रेशियो पूछा है इसने
अब यहाँ पे अपने को पूछा जा रहा है टेन थीटा इक्वल्स टू कितना देर का, अपने को टू म्यू दे रखा है, ठीक है ना।
टू म्यू, हाँ तो एफ वन एफ टू का रेशियो पूछा है,
तब अपने को एफ वन और एफ टू का रेशियो पूछ रखा है, ठीक है।
सही है,
तो यहाँ से अपन एक काम करते हैं, टेन थीटा इक्वल्स टू कितना देगा टू म्यू, तो एफ वन एफ टू का रेशियो निकाल देते हैं। तो ये अपने पास है F one upon F two हो गया, एम जी को काट दिया, तो ये अपने पास बन जाएगा sine theta plus mu cos theta upon sine theta minus cos theta हो गया, ठीक है ना।
F one by F two करो, M G काट दो, sine theta plus mu cos theta, cos theta upon sine theta minus mu, सबको साइन का भाग दे दो।
अब साइन का भाग देंगे, टेन थीटा देगा, कोस का दे दे, कोस का हाँ,
चलो शुरू करो आप सर कोस का, इस कोस का कोस का टेन बनाना अपने को। यस, देखो ये होता है अब चलते चलते कई बार। तो ये क्या tan theta plus mu mu, ये tan theta minus mu minus mu.
F one equal to tan theta बन गया, plus क्या देगा mu upon ये हो जाएगा tan theta minus mu हो गया।
Question खोलो भैया, तो टेन थीटा का मान क्या है, टू म्यू, तो टू म्यू प्लस म्यू क्या हो गया, three mu, three mu बटे अपॉन म्यू, तीन, उसका आंसर आ गया।
अब tan theta equal to two mu दे रखा अपने, three mu आ गया, थ्री म्यू अपॉन
ठीक है डियर, तो इसका आंसर आ गया तीन, तीन मतलब ऑब्जेक्ट चौथा।
फोर्थ, बिल्कुल
ये अच्छा क्वेश्चन है, फ्रिक्शन का NEET में इससे बड़ा क्वेश्चन मेरे हिसाब से कोई नहीं आ सकता।
बिल, बिल्कुल नहीं आएगा।
ओके डियर, आगे चले, ये क्वेश्चन नंबर आपका आठ, फिर आपको फ्रिक्शन पे चले सर, फिर कंटिन्यू करें इसको आप।
दस केजी तथा पंद्रह केजी द्रव्यमान के दो गुट के ए तथा बी किसी खुरदरी क्षैतिज सतह पर एक दूसरे के संपर्क में विरामावस्था में रखे हुए हैं, यानी ए का जो मास है वो तो अपने को दे रखा है दस दे रखा है और इसका दे रखा अपने को पंद्रह दे रखा है, ठीक है।
दस एक पंद्रह पंद्रह
और चित्रानुसार रखे गुटकों तथा सतह के मध्य घर्षण गुणांक कितना जीरो पॉइंट टू दे रखा है।
पॉइंट टू है,
गुट के ए पर दो सौ न्यूटन का क्षैतिज बल लगाया जाता है, निकाय का त्वरण कितना हो जाएगा। बहुत सिंपल सी बात है, इसके अंदर दोनों ब्लॉक्स है, उन पर फ्रिक्शन सेम है, तो दोनों का अपन एक ही मान लेते हैं। पंद्रह और दस कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, तो पच्चीस का नीचे लग जाएगा टू फिफ्टी, ठीक है।
पच्चीस, ठीक है,
चलो बना देता हूँ मैं फिर यहाँ पे, तो इस पे नीचे की तरफ कितना लग जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो गए, तो नीचे की तरफ लग जाएगा, चलो अपन जी की वैल्यू दस दे रखी है, तो इसको अपन टू फिफ्टी ले लेंगे, ये ऊपर की तरफ नॉर्मल हो जाएगा, और अपन इधर की तरफ लगा रहे हैं कितना, दो सौ लगा रहे हैं, इधर की तरफ लगा दिया अपने दो सौ मान लो, तो फ्रिक्शन लग जाएगा, पीछे की तरफ लग जाएगा, तो ये फ्रिक्शन लग जाएगा।
हाँ दस से मानेंगे पर, हाँ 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 दो सौ, यस, एफ,
तो एन अपने पास में टू फिफ्टी आ गया, और म्यू कितना हो जाएगा पॉइंट दो, तो कितना हो जाएगा पचास friction, mu into N, तो ये फिफ्टी आ गया, तो दो सौ अपन आगे लगा रहे हैं, पचास पीछे हो गया, नेट फोर्स वन फिफ्टी आ गया, और ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर देंगे six, six metre per second square इसका एक्सेलरेशन आ जाएगा।
यस, म्यू पॉइंट दो है, पॉइंट दो, yes yes यस, हम्म वन फिफ्टी आ गया, six आ गया, सिक्स पर आ गया।
बहुत सिंपल था।
इसको अपन यदि इस प्रकार से मेरे दिमाग में स्ट्राइक हो रही है, शूटिंग चालू है, इधर रहा तो इसको कंटिन्यू कर लेंगे।
हाँ
मेरा ऐसा मानना है कि ये बॉडी का मास कितना डियर, पच्चीस के जी है, पच्चीस के जी है ना।
पच्चीस हो गया, हाँ
नॉर्मली जब अपना फ्रिक्शन नहीं होता है तो इसमें जी लगता है। तो मैंने एक उस समय एक फंडा बनाया था, आज भी याद है, उस आप जी के बजाय वहां जो ए है ना, मैं आपको बात करना चाहूं, वहां जो ए है वो ए म्यू जी के रूप में कन्वर्ट होता है। मैं कोशिश कर रहा हूं इस चीज की, मुझे कुछ याद आ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल,
म्यू कितना डियर, पॉइंट दो, जी कितना आपका दस, तो यहाँ ए है वो एक तो दो काम आता है, ए कितना काम आया, दो काम आया, और एफ इक्वल टू इसको अपन क्या करें,
म्यू जीरो पॉइंट दो, दस, दो आता है, इसकी वजह से एक्सेलरेशन निकाल दो ए दो सौ, इसको पच्चीस से डिवाइड कर दो, आठ आ गया।
ए सी है कितना हुआ आठ,
हाँ, आठ में से दो माइनस कर दो, छः,
छह, और छह को गुणा करते हैं आप, छह हो गया बस।
नहीं छः छः आंसर आ गया।
अच्छा अच्छा, तो बिल्कुल सही तरीका है।
मतलब आपने ऐसे कर दिया कि नेट फोर्स अपन एक बार आपने फ्रिक्शन कोएफिशिएंट मान लिया तो net force upon total mass, अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो इसका एक्सेलरेशन आता आठ आता।
नेट फोर्स निकाल लिया, ऑप्शन मान लिया, yes आठ आता,
फ्रिक्शन ने कितना इसका अपोज कर दिया, दो का अपोज कर दिया, एम जी छः आ गया इसका आंसर।
दो तो छह हो गया, छह आ गया, यस।
बिल्कुल
तो मतलब चीजों को आप कैसे भी कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल
अचानक मुझे बैठ दिमाग में स्ट्राइक हुई। नेक्स्ट चले। हाँ तो सुखदेव सर, नौवां क्वेश्चन जो है ये शायद वर्क और एनर्जी का है, क्यों? और वो शायद NEET का ब्रह्मास्त्र है, और इसको करने के लिए वही है, जैसे ये आपकी बात क्वेश्चन पढ़े, ये आपका मतलब जमीन है और एक किलो ऊंचाई पे कोई वस्तु है, एक ध्यान रखना ये ग्राम है, ये गलती मत कर देना।
ब्रह्मास्त्र ग्राम है
तो ये एक हजार मीटर ऊंची ऊंचाई पर रखा हुआ है, तो यहाँ एनर्जी क्या है, एम जी एच। यह डायलॉग है कि ना ऊर्जा नष्ट होती है ना ऊर्जा पैदा होती है, ऊर्जा कार्य में या कार्य ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाती है।
एम जी एच, बिल्कुल
तो यहां इसके पास कुल एनर्जी कितनी है, एम जी एच। ये क्या कहना चाहता है, ये तो कहना ना कि एक ग्राम द्रव्यमान की वर्षा की बूंद ऊंचाई से गिरती है, इस चाल से टकराती है, विरोधी बल बूंद की चाल के समानुपाती, विरोधी बल द्वारा किया गया कार्य कितना है।
एम जी एच
तो डियर अपन इसको करें तो एम का मान ten to power minus three, G का मान टेन, एच का मान ten to power plus three.
three हो गया, दस हो गया, थ्री,
तो देखा जाए तो पुत्र इसके पास एनर्जी जो है, यू बोल दूं उसको मैं, वो कितने टेन है, तो यहां भी टेन होनी चाहिए, टेन नहीं है तो लॉस हुआ है।
हाँ दस जूल है, बिल्कुल लॉस हुआ है,
अब यहां इसकी एनर्जी कितनी है, हाफ एम we square कर दो कर दो आपके आदेश से, हाफ एम we square, M बोले तो दस की घात माइनस तीन, we square कितना है पचास, पचास पच्चीस सौ।
हाफ एम we square, बिल्कुल बिल्कुल ten to the power minus three, पच्चीस सौ पच्चीस हो गया,
तो ये देख डियर, ये तेरे सामने ये तीन है तो दो पॉइंट फाइव, ये वन पॉइंट टू फाइव।
दो
तो देखा जाए तो टेन थी और कितनी बची one point two five, तो आठ पॉइंट सात पांच का लॉस हो गया।
one point two five loss हो गया,
अब लेकिन दोनों ऑब्जेक्ट है, प्लस भी माइनस भी है। अब क्या कहेगा, ये कह रहा work done by resistive force है, तो चिन्ह किसका आएगा, माइनस का, क्यों इसने तो विरोध किया इसका।
माइनस का साइन हो गया, बिल्कुल
I think इससे बढ़िया क्वेश्चन नहीं हो सकता कोई,
बिल्कुल शानदार क्वेश्चन,
हल्का सा क्वेश्चन है। इसका हेडिंग क्या रहेगा, वर्क एनर्जी थ्योरम, सही, क्यों, कार्य ऊर्जा प्रमेय।
वर्क बिल्कुल
मैं फिर से कहता हूं कार्य ऊर्जा प्रमेय, वर्क एनर्जी थ्योरम को दोस्तों आपको यदि क्लियर नहीं है तो एक बार जाके पढ़ के फिर क्वेश्चन पे आओ, तब आप आगे से आराम से करते जाओगे। चल पुत्र आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। ये एक देख, ये एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ये ग्राफ का क्वेश्चन है कि एक force acting on a object varies with distance as on, ये आपकी क्या है, ये फोर्स है, ये डिस्टेंस है।
बिल्कुल
वो कहता है जीरो से बीस मीटर तक गति कराने में इसको कार्य कितना करना होगा, ये तो है।
बिल्कुल
और मेरे एक आइडिया है कि दिमाग में बात बताऊं कि जब भी किन्हीं दो आंकड़ों के बीच कर्व खींचा जाता है ना डियर, तो उन दोनों आंकड़ों का जो मल्टीप्लिकेशन है ना वो उसका एरिया होता है, बोल हाँ या ना।
एरिया होता है, बिल्कुल
और एफ मल्टीप्लाई एक्स क्या होता है, वर्क होता है।
वर्क होता है,
तो देखा जाए तो इसका एरिया ही क्या है, वर्क है, इसका एरिया ही वर्क है।
एरिया वर्क
तो इसका एरिया कितना है, यहां से यहां तक एरिया कितना है, दस मल्टीप्लाई हंड्रेड प्लस ये हाफ, क्यों दस मल्टीप्लाई सौ, हंड्रेड, यस सब।
सौ दस हंड्रेड
ये तेरा कितना बन गया पांच, ये कितना है हजार, ये कितना है पांच सौ, कितना हो गया पंद्रह सौ जूल।
हजार पाँच सौ पंद्रह पंद्रह सौ जूल हो गया।
ये लो जी,
बिल्कुल
मतलब यहां की बात नहीं, कोई भी कर्व है वो जिन दो डेटाओं के बीच ड्रॉ किया जाता है उन डेटाओं का जो मल्टीप्लिकेशन है ना वो उसका कवर्ड एरिया होता है, ये समाकलन कहता है। तो एफ और एक्स का गुणा क्या है, वर्क डन है।
वर्क डन है। यहाँ पे वो से एक चीज़ है कि जैसे फोर्स या तो कांस्टेंट फोर्स है, तो कांस्टेंट फोर्स है उसका जो वर्क डन है वो तो सिंपल अपन निकाल सकते हैं फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट करके, ठीक है ना।
हाँ यस यस सही है सही है,
फोर्स अगर डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में तो पॉजिटिव आ जाएगा, अपोजिट है तो नेगेटिव आ जाएगा।
नेगेटिव हो जाएगा, अच्छा
और फोर्स अगर वेरिएबल है तो वेरिएबल है या तो फोर्स है वो या तो एक्स का जो फंक्शन है वो होगा, या तो एक्स पे डिपेंड करेगा या टाइम पे डिपेंड करेगा।
करेगा
अब फोर्स है अगर एक्स पे डिपेंड कर रहा है और टाइम पे डिपेंड कर रहा है, तो या तो अपन क्या कर सकते हैं, एफ का अपन एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर देते हैं एक्स वन से लेकर के एक्स टू तक, तो अपने को वर्क डन प्राप्त हो जाएगा।
सर, सही है, करेंगे एक्स टू तक, ठीक है,
और या अपन क्या कर सकते हैं, जैसे एफ और एक्स के बीच का ग्राफ दे रखा है, तो जैसा आपने बताया अभी एरिया फाइंड, हाँ बिल्कुल
उसका एरिया भाई, एरिया नहीं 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 ग्राफ का एरिया क्या है, समाकलन तो है। एक्चुअल में इंटीग्रेशन क्या होता है, कर्व्ड बाई एरिया तो होता है, लोअर टू अपर।
एरिया होता है
सही सही किया अपन ने,
बिल्कुल। एक चीज इसमें ये कि फोर्स और टाइम के बीच में अगर आपको रिलेशन दे रखा है तो आपको वर्क डन निकालना है वर्क एनर्जी थ्योरम की हेल्प से।
यस, वर्क थोड़ा सा निकालना है,
एफ और टी के बीच में रिलेशन दे रखा है, या तो आप एक काम करें कि एफ का टी के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करके मोमेंटम निकाल ले, पी निकाले, और change in kinetic energy P square by two M से निकाल ले, वैसे भी आप कर सकते हैं।
सही सही है सही है,
और या फिर आप एफ को एम से डिवाइड कर दें, ए आ गया, ए का इंटीग्रेशन कर दें, वी आ गया, T one T two put करके we one we to put कर दो और work done equal to change in kinetic energy वैसे भी निकाल सकते हैं।
ये आ गया, ये आ गया,
तो ये बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं इस टाइप के, बहुत अच्छे क्वेश्चन।
और ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट, अब बोर्ड साफ करें, आगे चले। फिर आप वो देखो कि फोर के जी मास का एक पिंड के जी मीटर पर सेकंड मोमेंटम से गति कर रहा है। ओ भाई, मोमेंटम का मतलब पी, और पी का मतलब हमेशा एम इंटू we हो गया।
मोमेंटम से गति कर पी है, एम इंटू we हो गया, वी हो गया, बिल्कुल
ये बहुत बड़ा फॉर्मूला है जी। इसकी गति की दिशा में दस सेकंड के लिए पॉइंट दो न्यूटन का बल कार्य करता है, तो गतिज ऊर्जा वृद्धि क्या है? ये आप बहुत बड़ा क्वेश्चन है भाई।
बिल्कुल। तो देखो यहाँ पे अपने को सबसे पहले मोमेंटम दे रखा है इसका आठ किलोग्राम पर मीटर, आठ किलोग्राम मीटर पर सेकंड दे रखा है।
से पर सेकंड
तो मोमेंटम अगर दे रखा है तो अपन सीधी सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी इसकी फाइंड आउट कर लेते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी होती है अपन जानते हैं P square by two M होती है।
two M, बिल्कुल यस,
तो पी अपने को दे रखा है, इनिशियल कितना दे रखा है, आठ दे रखा है, तो sixty four upon two into कितना देगा, four हो गया, तो ये आपके पास है आठ जूल।
आठ sixty four two M four आठ आठ चौसठ आठ आ गया, यस थी,
आठ जूल तो पहले इसके पास में थी। अब अपन निकालते हैं कि P delta P equals to क्या होता है, इंपल्स होता है एक प्रकार से, आवेग हो गया, और इक्वल टू होता है फोर्स इंटू टाइम होता है।
यस टाइम होता है
तो फोर्स अपने को दे रखा है कितना दे रखा है यहाँ पे, ये दे रखा है zero point two दे रखा है, और टाइम कितना दे रखा है, दस दे रखा है, तो ये अपने पास दो आ गया, दो का चेंज आ गया, तो डेल्टा पी।
point two point two point two newton दस सेकंड के लिए, तो दो आ गया, यस
तो यहाँ से अपने पास में पी फाइनल माइनस क्या हो जाएगा, पी इनिशियल, तो माइनस पी इनिशियल कितना देर का अपने को एट देर का है और इक्वल्स टू टू हो गया।
हाँ एट दे रखा है, यस
तो यहाँ से अपने पास में पी फाइनल इक्वल्स टू कितना देगा, दस आ जाएगा।
दस आ जाएगा
यानी सीधी सी बात है, अपने पास में आठ का मोमेंटम तो पहले था और पॉइंट दो का फोर्स आपने दस सेकंड के लिए लगाया तो दो का मोमेंटम और आ गया, तो आठ और दो कितना हो गया, दस।
था और आ गया दस,
दस का मोमेंटम अपने पास आ चुका है। अब अपन इसकी काइनेटिक एनर्जी फाइंड आउट कर लेते हैं।
यस वही P square by two M सौ के आठ आठ चार चार आठ
तो के फाइनल बराबर कितना हो जाएगा, P square by two M, तो दस का स्क्वायर कितना हो जाएगा सौ अपॉन टू, और एम कितना देर का अपने को, एम अपने को देर का चार देर का है, तो कितना देगा आठ, तो ये अपने पास हो जाएगा साढ़े बारह, ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ गया।
साढ़े बारह हो गया, सही है
तो काइनेटिक एनर्जी पहले थी आठ और अब हो जाएगी ट्वेल्व पॉइंट फोर,
साढ़े बारह। तो तो वृद्धि कितनी हुई, चार पॉइंट पांच की वृद्धि हुई।
चार पॉइंट पाँच की, चार पॉइंट पाँच जूल की हो गई।
मतलब पार्टिकल के क्वेश्चन देखा जाए बहुत कॉन्सिडर होते हैं, बात वहीं कहीं ना कहीं घूमती रहती है।
बहुत कॉन्सेप्ट है
आगे चले पुत्र,
और चार पांच फॉर्मूले हैं जिनसे मतलब क्वेश्चन है वो हर साल रिपीट होते हैं।
हाँ आते रहते हैं।
बिल्कुल
क्वेश्चन बारहवां, ग्यारह क्वेश्चन हो गए, पता नहीं चल पा रहा अपने को।
बिल्कुल,
और ये देख, ये तो बहुत सोहना क्वेश्चन है कि ए मास की कोई गेंद एच ऊंचाई से चट्टान से छोड़ जाती है, जब ये थ्री बाई फोर एच ऊंचाई गिर जाती है तो गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का अनुपात बताओ। ये तो मतलब यार बहुत अच्छा क्वेश्चन देखो, ऐसे मतलब गेंद कहाँ है, एच ऊंचाई पर है, ठीक है डियर।
बहुत शानदार क्वेश्चन।
तब जब गेंद थ्री बटे फोर एच ऊंचाई पर गिर जाती है, यहां आ गई, कितना गिरी, three by four पे गिरी, कितना बच गया, वन बाई फोर।
गिर गई यहाँ पर three H by one by four बच गया।
तो अब यहां पर इसकी गतिज क्या और स्थितिज क्या है, मैं एक सिंपल बताऊं देखते रुको। ऊपर सारी की सारी कौन है, स्थितिज है, वो कितनी है, एम जी एच, तो एम जी एच का एम जी एच है।
स्थिति ऊर्जा एम जी एच है,
अब गतिज और स्थितिज जोड़ हमेशा सब जगह सेम रहेगा, काइनेटिक और पोटेंशियल सब जगह सेम रहेगा।
सेम रहेगा।
अब देख यहां पर क्या है, अपन निकाल सकते हैं इसकी क्या स्थिति, गति स्थिति निकालने पहले कितने वन फोर होगा ये, हाँ yes yes M M G H upon four, तो एम जी एच फोर तो कौन है, स्थितिज है, और गतिज कितनी हो जाएगी, थ्री बाई फोर बची हुई, three by M G H four.
यहाँ पे स्थिति ऊर्जा निकालो, वन फोर हो जाएगा, G H by four four हो गया। स्थिति ऊर्जा जो बची हुई बस M G,
अब रेशियो किसे पूछा है, गतिज और स्थितिज का, गतिज और तो इसका, तो तीन बट्टे चार अपॉन एक बटे चार, तो कट गया, तो तीन अनुपात एक आ गया।
हाँ स्थिति एम जी एच एक बटे चार हो गया, एक तीन अनुपात एक आ गया।
अब मुझे बड़ा इसे लग रहा है, मैं फिर से कहना चाहता हूं दोस्तों, यदि एक बार कॉन्सेप्ट आपके सेट, यहां क्या काम आया कि भाई ये ए बिंदु है, ये बी बिंदु है, ये सी बिंदु है, सब जगह काइनेटिक और पोटेंशियल का सम सेम रहता है।
हाँ बिल्कुल,
एनर्जी कंजर्वेशन, एनर्जी ऊर्जा ना नष्ट होती है ना पैदा होती है। आगे चले पुत्र, अब हम क्वेश्चन नंबर तेरह पे, तो ये बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। एक कण का रेखीय संवेग दे रखा है, देख पुत्र मोमेंटम दे रखा है, तो मोमेंटम मैं जानता हूं एफ बराबर D P by D T.
D P by D T
मतलब देखो जिस लड़के को इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन नहीं करने आते हैं ना, तो भैया सबसे पहले वो सीखे। लड़के क्या करते हैं सुखदेव, वो सीखते नहीं है, सब बेसिक नहीं है। अरे बेसिक तो भाई तू पढ़ेगा तो होगा ना, बेसिक पढ़ते ही नहीं है।
base पढ़ना पड़ेगा,
अब देखो F equal D P by D T है, तेरे सामने क्या दे रखा है अगले ने, पी दे रखा है, तो इसका अवकलन कर किसके सापेक्ष, टी के सापेक्ष, तो ये तो क्या हो गया जीरो, जीरो हो गया बेटू, ये क्या बच गया three V T, okay three V T sorry three V T square हो गया।
पी देर का टी के रेस्पेक्ट कांस्टेंट का जीरो हो गया, T B T square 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 हो जाएगा,
अब वो कहता कण पे लगना बल, तो साफ साफ एफ किसके समानुपाती है, टी स्क्वायर के, आंसर आ गया।
टी स्क्वायर के थर्ड ऑप्शन सी।
सिंपल कॉन्सेप्ट है। तो बहुत प्रैक्टिकल सी बात आपसे मैं करना चाहूंगा कि आप शुरू के जो इंटीग्रेशन है, डिफरेंशिएशन है, ग्राफ है, यूनिट है, डायमेंशन है, एरर है, उनको कर लेते हो ना तो फिजिक्स बहुत ईजी है।
बिल्कुल बेसिक तो स्ट्रॉन्ग हो करना ही पड़ेगा,
मैं फिर से कहता हूं, इस वीडियो को आप देख रहे हो ना तो सुनो, F equal D P by D T में दिमाग में आया, मैंने कुछ नहीं किया, P का T के सापेक्ष डिफरेंशिएशन किया। अब आपको नहीं आता डिफरेंशिएशन तो भाई उसमें क्या तो टीचर करेगा, वो चाहे CLC में पढ़ा हो चाहे किसी कोचिंग में पढ़ा हो, टीचर क्या करेगा बेचारा उसमें।
कहीं पे भी
चलो आगे चलो पुत्र, क्वेश्चन फोर्टीन में आ जाओ, चौदहवां क्वेश्चन ये ले, फिर वही क्वेश्चन आ गया, फिर वही डिफरेंशिएशन।
बिल्कुल।
भी क्या कहता है, if the potential energy of a gas molecule is use this equation where m and r being positive constant then the potential energy at equilibrium. पहली बात तो सिंपल फंडा, इक्विलिब्रियम का सीधा मतलब होता है F equal to zero,
zero, बिल्कुल बिल्कुल।
है ना, और F equal to zero, अब यहां u जैसे दिया हुआ है तो मुझे याद आ जाएगा तुरंत F equal to minus d U by d R होता है।
D U by D R
ठीक है डियर, मेरे को इधर आने देता हूं एक बार। अब यदि मैं इसको तेरे सामने माइनस के बाद के बाद तो जीरो हो जाएगा, इक्वल टू क्या करूंगा मैं, जीरो, इस, इस minus का कोई अर्थ रहता नहीं है।
zero, कोई दिक्कत,
तो इसका मैं अवकलन करूं तो ये m, ये माइनस सिक्स इधर लूं तो माइनस सिक्स are की पावर क्या होगा, माइनस सेवन, ये तेरा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस ट्वेल्व एन आर की power minus thirteen equal to क्या हो गया, जीरो।
माइनस माइनस सेवन हो गया, प्लस हो गया, एन thirteen जीरो हो गया,
अब देख पुत्र, सिक्स एम आर की power minus seven equal to twelve N R की पावर माइनस थर्टीन।
minus seven equal to R की पावर थर्टीन हो गया,
आगे चले, अब तो इसको इसे काट दे तो तेरे सामने क्या आया, m upon are की पावर सिक्स इक्वल टू क्या लिखो पुत्र, एन बाई
दो, बिल्कुल, एन आर की power thirteen, N upon हाँ to N, टू एन
और टू एन, to N बोला हाँ ना। देख ये सिक्स से टू टू कट गया, टू बचा, तो एम आर की माइनस सेवन, इसको चलिए एम है, इसको ठीक है नहीं चलिए ना यहाँ पर, सही है, तो आर की पावर ऊपर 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 फिर ऊपर आएगा
ना बिल्कुल, एम अपॉन are की पावर सेवन हो गया,
ये माइनस सिक्स, यहां तो माइनस सिक्स रहेगा, नीचे आएगा तो माइनस सिक्स रहेगा ना, तो ये तेरा m upon two n equal to r की पावर एम अपॉन नहीं माइनस सिक्स रहेगा, ये
हाँ ये minus six, two N R की पावर सिक्स हो गया, हाँ ये आर की पावर माइनस सिक्स हो गया,
माइनस सिक्स हो गया। अब आप क्या कह रहे हो कि m upon N जो है या एन अपॉन एम जो है, तो उसकी आप वैल्यू पुट कर सकते हैं, आर की पावर सिक्स की वैल्यू पुट कर देंगे अपने यहाँ पर, तो आर की पावर उल्टा कर ले इसको, आर की पावर सिक्स का पुत्र हो गया टू एन अपॉन एम।
बिल्कुल उल्टा कर देते हैं, एम हो गया
अब देख यहां चल, ये तेरा एम है, आर की पावर सिक्स क्या है, two n by m minus ये तेरा फिर एन है, ये ट्वेल्व है, square है, तो क्या करोगे four n square m square, ठीक है dear,
two N by M, N R square कर देंगे, four N square upon N square upon upon M square, तो M square by two N,
m square by two n, देख ड्रॉ मत आप, m square by two n minus, देख N से एन कैंसिल आउट, ये एम स्क्वायर बाई क्या आया four N, तो आधे में से पाव का क्या बचा, पाव बचा, तो m square by four n n four n, answer आ गया।
two N minus M cut four N, पाव बच गया four four N, M square by four N, second
लो तो बिल्कुल कूल कूल होकर आप करते जाएंगे। लेकिन कॉन्सेप्ट कहां से आया कि जैसे कहा इक्विलिब्रियम है तो एफ जीरो है, अब एफ यू से कैसे बनाएं, तो F equal to minus D by D R.
एफ जीरो
Okay, D by D T नहीं होता है, डी बाई डी आर होता है। आगे चले, ये फिर वही आपका प्रश्न आ गया कि हजार के जी मास की कार विराम अवस्था से चलकर पांच सेकंड में चौवन किलोमीटर पर आवर के वेग से त्वरित होती है, इस काल में इंजन की औसत शक्ति क्या है? आओ स्टार्ट हो जाओ।
हजार किलोग्राम द्रव्यमान की कार है, विरामावस्था यानी प्रारंभिक वेग अपने को जीरो दे रखा है और पाँच सेकंड में चौवन किलोमीटर पर आवर, स्पीड अपने को किलोमीटर पर आवर में दे रखी है, तो कर दो चौवन
हाँ जीरो है, ठीक है, पांच अठारह से गुणा कर दो पांच। तो ये बहुत तरीका देखना, ये एक बात गौर करना हमेशा, ये चौवन ही आया, अठारह थी चौवन और पांच थी पंद्रह। सुन लो भाई, उसके सब जानते हैं, खैर किलोमीटर पर आवर को five multiply five upon eighteen से मल्टीप्लाई कर दो, क्या मीटर पर सेकंड बन गया।
पंद्रह
तो चौवन ही लिया है, पचपन नहीं लिया वैसे, अठारह थी चौवन और पांच थी पंद्रह, तो इसको अपन यहाँ पंद्रह लिख लेते हैं। अब आगे चल पुत्र।
पंद्रह हो गया।
हाँ
अब यहाँ पे अपन एक काम करते हैं, इसकी काइनेटिक एनर्जी निकाल देते हैं, एवरेज पावर है तो पावर इक्वल टू क्या होता है, वर्क डन अपॉन टाइम हो गया, और work done equal to change in kinetic energy.
यस यस Yes सही है, M square half है,
पहले रेस्ट में था, अब फाइनली क्या हो जाएगी half M we square. तो अपन बोल सकते हैं कि काइनेटिक एनर्जी इनिशियल तो कितनी थी इसकी, जीरो थी, और काइनेटिक एनर्जी फाइनल हो जाएगी हाफ एम we square हो जाएगी।
जीरो, एम हजार
हाफ एम कितना हो जाएगा, थाउजेंड हो गया, और we square कितना हो जाएगा, पंद्रह का दो सौ पच्चीस हो गया, तो
और दो सौ पच्चीस, पंद्रह दो सौ पच्चीस, तो ये तेरा कितना हो गया एक सौ पंद्रह, सॉरी एक सौ पंद्रह नहीं एक सौ बारह पॉइंट पांच, ये हजार कर दे इसको, तो ये ग्यारह हजार दो सौ पचास हो गया, ग्यारह हजार दो सौ पचास आ गया,
एक सौ पंद्रह एक सौ बारह पॉइंट पाँच, हाँ हाँ ग्यारह हज़ार दो सौ पचास आ गया। अब ग्यारह हज़ार दो सौ पचास तो ये पहले तो जीरो थी काइनेटिक एनर्जी, फाइनली होगी ये चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, इसको अपन टाइम से डिवाइड कर देंगे तो अपने पास में एवरेज पावर आ जाएगी।
ये हो गई। हाँ यस यस सर करो,
तो पी एवरेज इक्वल टू हो जाएगा आपके पास में वर्क डन अपॉन टाइम हो गया, तो ये अपने पास हो जाएगा ग्यारह हज़ार दो सौ पचास और टाइम कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा दो दो हज़ार दो सौ पचास, बाईस सौ पचास आ गया।
दो सौ पचास अपॉन पांच सेकेंड, ये सर दो हजार दो सौ पचास आ गया ना, ये लो जी, ये आंसर आ गया आपका बाईस सौ पचास आंसर आ गया।
बिल्कुल बिल्कुल
चीजें वहीं घूम रही हैं, एक ही कॉन्सेप्ट चीजें आपकी घूम रही हैं। चलो बोर्ड साफ करें, आगे चलें भैया, सिक्सटीन पे आ जाओ। हाँ सुखदेव आगे चलें। क्या कहता है अगला कि एम मास का कोई कण है, वो कांस्टेंट पावर पी है, फ्रिक्शन है ही नहीं, बस बस एक बात सुनना, फ्रिक्शन ऑलमोस्ट नहीं होता मेडिकल में, क्वेश्चन बनता फ्रिक्शन पे, बाकी क्वेश्चन में टांग नहीं रहता फ्रिक्शन यहाँ पर, हाँ ये इसलिए सिंपल है।
है नहीं, नहीं अड़ता,
तो वो कहता है कण का वेलोसिटी we one से we to तक हो जाती है, तो कण के द्वारा तय की दूरी क्या है। आपने पावर दी इसको, धक्का मार दो, पावर फोर्स एक ही बात है, बस देखा जाए तो धक्के का मतलब फोर्स, धक्के का मतलब पावर है, भाव दोनों एक जैसे होता है इनका भी, धक्का लगाए तो पावर लगेगी ना, शक्ति लगा जोर लगा, बात एक ही है।
पावर है
तो वेलोसिटी we one से we to होगी, तो निश्चित बात है इसकी वो दूरी होगी।
हो गई।
आए तो आप इसको अपने
देखो यहाँ पे अपने को दे रखा है पावर।
यस
अब पावर के जो भी क्वेश्चंस बनते हैं इस टाइप के, उनके अंदर अपने को स्टार्टिंग इसी प्रकार से करनी है कि पावर पी इक्वल टू क्या होता है, एफ इंटू we होता है।
यस मास्टर फॉर्मूला होता है
एफ को अपने को बिल्कुल एफ को लिख सकते हैं अपन एम इंटू ए इंटू क्या देगा, वी हो जाएगा।
यस, ये बहुत बहुत प्यारी चीज है, बहुत प्यारी, ये बहुत प्यारा वास्तव, बहुत प्यारा फॉर्मूला है।
एम को हाँ एम को एम ही रखना है, वी को वी लिख देना है। अब बात करते हैं अपन ए की बात करते हैं। अब यहाँ पे अगर डिस्टेंस की बात कर रहा है तब तो ए लिखना है अपने को v d v by d s लिखना है, और अगर टाइम की बात कर रहा है तो ए को अपन लिख देंगे d v by d t लिख देंगे।
यस सही, यस,
तो यहाँ पे डिस्टेंस की बात कर रहा है, कितने डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, तो इसको अपन लिख देंगे v d v upon d s हो गया।
हाँ हाँ, ये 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 यहां रुकना पड़ेगा, समझना पड़ेगा बच्चे को कि ए रिप्लेस कैसे हो गया V dv by D S से।
हाँ,
तो हाँ, चेन रूल से हो गया।
चेन रूल, चेन रूल से
अब मेडिकल के लिए चेन रूल महाभारत होती है, उसको लगता है कहाँ से बीमारी आ गई। भाई सिंपल सी बात है कि आपका ए है देख डियर, है ना, तो ए हकीकत देखा जाए तो d square S upon d t square है, ठीक है ना, या अपन ये कह सकते हैं ए क्या होता है, dv by D T होता है।
डी टी स्क्वायर होता है, d v by d t,
और इसको आप ऐसा करें dt से ऊपर मल्टीप्लाई कर दें, सॉरी ds से, ds से ऊपर मल्टीप्लाई कर दें और ds से नीचे मल्टीप्लाई।
D D S से, डी एस नीचे मल्टीप्लाई कर दे,
अब तेरा dv by D S तो अलग आ गया और ds by D T क्या हो गया, v हो गया।
वी बन गया।
ये ले, ये, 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 ये बहुत बड़ा, प्लीज वेट करें थोड़ा सा, ये बहुत बड़ा पॉइंट है। P equal to F V, common formula है, F equal to M A, M A में फिर वही बात है कि ए को अपन v multiply dv by D S, कैसे, तेरे सामने है dv by D T, D S से ऊपर मल्टीप्लाई ds से, तो dv by D S तो ये आ गया और ds by D T क्या बन जाता है, वेलोसिटी बन जाता है।
hmm बिल्कुल M A.
आगे चलो पुत्र,
फिर उसके बाद में इसको अपन लिख सकते हैं P equals to, ये अपने पास बन चुका है M we square और यह देखा आपके पास d v upon d S हो गया।
yes, V square dv by D D S, yes पुत्र,
अब यहाँ से अपने को डिस्टेंस पूछ रही है तो अपन एक काम करते हैं डी एस को इधर की तरफ ले आते हैं, तो यहाँ से अपने पास बन जाएगा डी एस इक्वल्स टू, इसको अपन बोल सकते हैं एम बाई पी हो गया और यह देगा v square into d v हो गया।
यस yes पुत्र, यस
अब यहाँ पे अपने को इंटीग्रेशन करना पड़ेगा,
यस यस, ये यहां से आता है, ए यहां से और इसको यहां से, तो ds तो होगा जीरो से एस, स्टार्ट जीरो से एस और ये we one से we to, यस शाबाश,
तो डी एस का इंटीग्रेशन कर देंगे we one से लेकर के डी एस तो हो जाएगा जीरो से एस, एस तो we to तक हो गया। तो डी एस का इंटीग्रेशन अपन एस लिख देते हैं, ये अपने पास एस हो गया और इसके बाद एम अपॉन पी लिख दिया अपन ने, और we square का हो जाएगा v cube by three,
यस, हाँ, P U V cube by three, मैं लिख थोड़ा सा, मेरे हाथ ज्यादा काम कर रहा है इधर, ये तेरा कौन है, एम बाई पी, वो कौन है पुत्र, V cube by three, U V cube by three, कहां से कहां, we one से we to, और वो क्या होता है, अपर माइनस लोअर, वो तो थर्ड हो गया, थर्ड हो गया M by three P और V two cube upon V one के, ये शानदार।
हाँ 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 v v cube by three हो गया, we one से लेकर के we to तक लो, बिल्कुल three P, बिल्कुल थर्ड ऑप्शन अपना करेक्ट।
भाई मेरे हिसाब से क्यों आए सर आपका परिचय कराते हैं, ये हमारे एक साथी हैं अरुण खंडेलवाल सर, ये भी आपके बीच आएंगे पेपर सॉल्यूशन में भी। तो अरुण खंडेलवाल सर हैं, सुखदेव सर हैं, इनका दोनों पेपर बनाया हुआ है। मैं ऐसे मस्ती मूड में आ गया, मैंने कहा बहुत दिनों में मिले हुए, तो अरुण सर आप बैठे, अगले क्वेश्चन आपको भी लेके आएंगे। तो ये देखो अरुण सर, मानते हो ये चीज बड़ी प्यारी है हमारी।
बिल्कुल
आगे चलें भाई, बोर्ड से खाली करें बेटा।
सेवनटीन पे आ जाओ। तो एंजॉय करते हुए काम करो, जैसे हम लोग एंजॉय करते हुए सोल्यूशन कर रहे हैं ना। आओ सुखदेव सर हो जाओ शुरू।
देखो यहाँ पे अपने को बोल रखा है कि चित्र में ए का द्रव्यमान कितना भी एम है, तो ए के पास में अपन लिख देते हैं एम लिख देते हैं, और बी का जो मास है वो कितना दे रखा अपने को फोर एम दे रखा है, और सर कोई से हाँ बिल्कुल,
एम फोर एम, फिर से फिर से बात है, चिकनी मतलब फ्रिक्शन नहीं, मतलब मेरा ऐसा मानना है कि क्वेश्चन में फ्रिक्शन अप्लाई बहुत कम ही कराता है मेडिकल में,
हाँ, क्योंकि फ्रिक्शन अगर अप्लाई करवाते हैं तो फिर उसके बाद क्वेश्चन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता है, और इतना टाइम मेडिकल के बच्चे को मिलता नहीं है, तो फिर टाइम के हिसाब से भी निकाय को विराम से छोड़ा जाता है, यानी प्रारंभिक में जो वेग है वो कितना है, जीरो है इनिशियल रेस्ट में, और स्प्रिंग है वो क्या है, अवितान इनएक्सटेंसिबल है, ठीक है, स्प्रिंग की बात कर रहा है ये, और स्प्रिंग के अधिकतम प्रसार हो जाएगा।
लेवल फिर वो मेडिकल से ऊपर चला जाता है सर, है ही नहीं, है ही नहीं। सही सही है, सही सही है, सही।
अब इसके अंदर आपको मैक्सिमम,
अब तो फिर भूल जाए एक बार यार, एक स्प्रिंग है, इधर द्रव्यमान है और ये इसको ऐसे खींच रहा है, तो ये तो पूछ रहा है कि प्रसार कितना हुआ, इतना क्वेश्चन है बस।
हाँ खींच रहा है, मैक्सिमम मैक्सिमम।
मतलब आपको मूल कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि यार एक ऐसे देखो ये ऐसे इसको खींच रहा है तो कितना खींचेगा। अब आ जाओ
अब यहाँ पे अपने को ये समझने वाली बात है कि जो फोर एम है, ये जो बी है, इसको एम जी नीचे की तरफ खींचेगा, तो फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद में क्या हो जाएगा, इक्विलिब्रियम में गेन कर लेगा, और फिर उसके बाद जब एक्सट्रीम पे पहुंचेगा, जब इसकी वेलोसिटी वापस जीरो हो जाएगी, तो इस केस में फिर उसके बाद वापस ये ऊपर की तरफ जंप करेगा, तो इस केस में इसके अंदर जो इलोंगेशन है वो क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा।
सर, या यस यस सही, जंप करेगा सर,
तो यहाँ पे अपने को वर्क एनर्जी थ्योरम लगानी पड़ेगी।
वो फिर वही बात, वो फिर आगे।
बिल्कुल। अब अपने को देखना पड़ेगा यहाँ पे कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं।
यस
देखो कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं, एक तो लग रहा है वर्क डन बाई ग्रेविटी, ठीक है ना, एक लग रहा है यहाँ पे वर्क डन बाई स्प्रिंग लग रहा है, एक जैसे वर्क डन बाई नॉर्मल भी अपन लिख देते हैं, ठीक है ना, और वर्क डन बाई टेंशन का तो ऑलरेडी जीरो ही होता है, क्योंकि टेंशन तो इंटरनल फोर्स होता है, ठीक है ना।
यस यस सही है, जीरो होता है, सही है,
तो इक्वल टू क्या हो जाएगा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा।
यस
अब वर्क डन बाई ग्रेविटी, देखो इस पे तो ग्रेविटी लग रही है नीचे की तरफ लग रही है, और इसका डिस्प्लेसमेंट इधर की तरफ है, तो इस पे तो ग्रेविटी का वर्क डन जीरो हो गया।
सर, सही है, सही है,
अब इस पे ग्रेविटी का वर्क डन हो जाएगा, इस पे नीचे की तरफ कितना लग रहा है, फोर एम जी, और इसके बाद इसका अपन एक्स बोल देंगे, ये मैक्सिमम एक्स एम लिख देता हूँ इसको मैं, फोर्स भी नीचे डिस्प्लेसमेंट भी नीचे, तो प्लस का साइन आ जाएगा इसके अंदर, ठीक है।
four M G four M G yes yes sir, सही है,
और इसके बाद में स्प्रिंग का वर्क डन, स्प्रिंग का वर्क डन यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा।
माइनस आएगा,
क्यों? क्योंकि स्प्रिंग है इस ब्लॉक को इधर की तरफ खींच रही है, तो फोर्स इधर है, डिस्प्लेसमेंट वन एटी हो गया,
एंगल वन एट्टी, जैसे फोर्स और एंगल वन एट्टी होता है, कोस वन एट्टी माइनस
हाँ माइनस हो गया। तो इसको अपन बोल देंगे माइनस का, और ये तो अपन जानते हैं कि स्प्रिंग का फोर्स वेरिएबल फोर्स होता है, एफ इक्वल्स टू माइनस के।
या
इस वजह से याद भी होता है बच्चों को कि वर्क डन बाय स्प्रिंग होता है हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है ना।
हाँ हाफ के स्क्वायर होता है,
तो माइनस का हाफ के, इसके बाद इसको अपन बोल देंगे एक्स का स्क्वायर हो गया, ठीक है।
के एक्स स्क्वायर। यस पुत्र,
और नॉर्मल का वर्क डन तो अपने को जीरो ही लेना है, क्योंकि नॉर्मल भी लगता है इस प्रकार से इधर की तरफ लगता है, तो नॉर्मल का जीरो हो गया।
वो फ्रिक्शन नहीं मान रहा है इसको, सब जीरो मान रहा है इसको सर,
और इसके बाद equals to change in kinetic energy.
हाँ
अब देखो अभी ये रेस्ट में और पहले दोनों रेस्ट में और फाइनली दोनों रेस्ट में होने हैं, तो work done change in kinetic energy zero लिख दो।
सही है, जीरो होगी, यस
तो फिर उसके बाद यहाँ से अपने पास में इसको अपन लिख देंगे Four M G X M equal to क्या हो जाएगा, हाफ के एक्स एम स्क्वायर हो जाएगा।
हाफ के एक्स स्क्वायर, एक मिनट, हाफ के एक्स स्क्वायर, एक के एक्स से एक के एक्स काट दे, कट दिया।
हाँ एक एक्स एम काट दिया, हाँ एक्स ही है एट एम जी बाई के।
अब क्या चाहिए अपने को, एक्स चाहिए क्या, एक्स एम चाहिए ना, तो आठ एम जी अपॉन के, आठ एम जी अपॉन के। हाँ अरुण सर फिर चल रहा है, ओके thank you. आगे बढ़े, आप बैठे बैठे हमारे हाँ में हाँ मिलाते रहे, सही है तो गलत है तो मना मिलाना मत। आगे चले, अठारह में आ जाओ, फिर आगे चल,
ये कह रहा है कि एम द्रव्यमान का एक गुटका नियत त्वरण ए से खुरदरी सतह पर गति करता है, ठीक है ना। चलो मैं इस प्रकार से एम मास का एक ब्लॉक बना देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। और ये कह रहा है कि ए एक्सेलरेशन से चलता है, इसका एक्सेलरेशन ए हो गया, ठीक है।
सही
और सरफेस है वो कैसी स्मूथ है, वो रफ सरफेस है, रफ सरफेस, तो इसका मतलब इस पीछे की तरफ भी कोई फोर्स लग रहा है तो, और फ्रिक्शन कोएफिशिएंट कितना देर का, म्यू देर का है, तो ये इसका मतलब डेफिनेटली मैं कोई फोर्स लगा रहा हूँ, इस पर एफ फोर्स लगा रहा हूँ, और पीछे की तरफ इस पर फ्रिक्शन लग रहा है म्यू एम जी, ये बताने की दोबारा से जरूरत नहीं है क्योंकि नीचे एम जी ऊपर नॉर्मल हो गया, तो mu into N mu M G हो गया।
सही, म्यू आ गया, बिल्कुल यस, जरूरत नहीं है, सही है सही है सही है,
अब एक बार जो फोर्स है वो मैं निकाल लेता हूँ, तो आगे की तरफ लग रहा है फोर्स एफ हो गया, पीछे की तरफ कितना देगा म्यू एम जी हो गया, और net force को लिख दो M A लिख दो, तो यहाँ से एफ की वैल्यू आ जाएगी, इसको अपन बोल देंगे म्यू, और इसके बाद में M G plus क्या देगा, plus M A हो गया, तो ये फोर्स है,
P M G upon M A, yes, M G upon M A plus M A, इसने म्यू एम, इसने एम कॉमन ले रखा है शायद, एम कॉमन ले रखा है इसने,
हाँ एम कॉमन ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, हाँ तो mu जी प्लस क्या देगा ए into क्या देगा एम हो गया, ये एफ हो गया।
yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, तो फोर्थ आंसर आ गया।
और अपने को ए दे रखा है तो टी टाइम पर पावर पूछ रखी है, तो वी तो ए टी आ ही जाएगा, तो वी बराबर कितना देगा you plus A T, तो ये आपके पास ए टी आ गया, और पावर पी बराबर क्या देगा एफ इंटू we हो गया, तो इसको अपन इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो यह देगा आपके पास एम ए और म्यू जी प्लस क्या देगा ए,
हाँ सही है, आ ही जाएगा वो तो, फिर वो तुम वो तो छुट्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे, बस ए से एटी से मल्टीप्लाई कर, एम ए का नहीं, एम ए नहीं पुत्र,
अच्छा एम वी बराबर ए टी,
हाँ एम हाँ एक वो ए आ गया, ठीक है ठीक है, वो आ गया आ गया, सही है, यस,
हाँ हाँ ए टी ठीक है ना, और क्या देगा अपने पास है M into A into T into T भी आ गया, तो देख लेते हैं।
T T और आ गया, ये लो। देखो हम इन सॉल्यूशंस को आपके सामने बहुत नेचुरल कर रहे हैं, इसलिए कि बच्चा कहाँ अटक सकता है, बहुत गहरी बात कर, हम कैमरे के साथ सॉल्यूशन कर रहे हैं। यदि हमें लगता है कि कॉम्प्लिकेशन हम कैमरे रोक सकते हैं, बट वो रोकते नहीं हम लोग, इसलिए हम पूरा सामने करते हैं बच्चे। ये हमारी खास बात है हमारी वीडियोज की कि बच्चों को लगता है यार टीचर ऐसे होता तो मैं भी एग्जाम ऐसे हो सकता हूँ।
बिल्कुल बच्चा इजी फील करता है, थोड़ा इजीली कनेक्ट हो पाता है।
ठीक है डियर, चलो आगे, इजी फील करता है, इससे कनेक्ट हो पाता है। आगे चले पुत्र, बोर्ड साफ करें, उन्नीस पे आए, चले आगे चले भाई। ये देखिए, ये तो मेरा लाडला क्वेश्चन है भाई, ये मेरा लाडला क्वेश्चन है।
देखो ये तो बहुत ही बिल्कुल
देखो ये कहता है एक कण एक्स वाई तल पे एफ के प्रभाव में गति कर रहा, पी एक्स इसका टू कोस टी है, P Y two sine t है। देख भाई एक कोस एक साइन होता है ना तो बीच में एंगल हमेशा नाइंटी होता है, सीधी सी बात है।
नाइन्टी
अब ये क्या कहता है, एफ व पी के बीच का कोण चाहिए इसको, लेकिन इसको एफ व पी के बीच का कोण चाहिए।
पी के बीच का
तो एफ व पी के बीच का कोण लेने के लिए देखो एफ क्या होता है भाई, D P by D T होता है, और डीपी से भी क्या है, पी एक्स भी है, पी वाई भी है।
D P by D T होता है और पी वाई भी है, तो पी वेक्टर लिख देते हैं अपन इसमें, तो ये अपने पास बन जाएगा इस प्रकार से P vector equals to ये देगा two cos I cap plus ये देगा to sine T, ये आपके पास है जे कैप हो गया।
लिख दो पी, लिखो पी वेक्टर लिखो, yes two cos iota T iota I cap plus two sine J cap.
अब इसके बाद इसका डिफरेंशिएशन कर लेते हैं,
T का अवकलन करेंगे तो ये क्या बनेगा, minus two sine T I cap plus two cos T J cap.
two sine T I cap cos t,
ये कौन है, एफ, और ये कौन है, पी।
ये एफ हो गया, पी
अब एफ और पी का गुणा करो जीरो आता है, इसे जीरो आता है, और जीरो कब आएगा, जब एंगल बीच में नाइंटी डिग्री होता है।
डॉट प्रोडक्ट करते जीरो हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा,
ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है भाई। सबसे पहले क्या F equal D P by D T होता है, पी की वैल्यू पुट की, उसका डीपी बाई डीटी बनाया, वो डीपी बाई डीटी जो बन रहा है वो कौन, एफ है, तो एफ और पी, एफ डॉट पी ये पूछा अगले ने, और एफ डॉट पी तो करके दे क्या आएगा, जीरो, क्योंकि ये क्या होगा साइन कोस ओमेगा टी, वो क्या होगा साइन कोस ओमेगा, एक प्लस एक माइनस जीरो हो गया।
जीरो आ जाएगा। बिल्कुल
ये एक बहुत ही लाडला सा प्रश्न है मेरा,
बिल्कुल, कभी भी अपने को दो वेक्टर्स के बीच में एंगल अगर नाइन्टी की बात बोले
नाइंटी आएगा लगभग, यही आता करीब करीब। आगे चले बीस में देख, एरर में तो खैर बात ही नहीं है।
बिल्कुल
देखो दोस्तों एरर में आप सब जानते हो डेल्टा एक्स बाई एक्स की बात करेंगे तो दो नीचे आएगा, डेल्टा ए अपॉन ए तीन नीचे आएगा, डेल्टा बी अपॉन बी पांच बट्टा दो नीचे आएगा। जिसको ये फॉर्मूला याद नहीं है भाई भूल जाए मेडिकल को, माइनस कुछ होता ही नहीं, आप जानते हो प्लस होता है डेल्टा डी बाई डी, कभी भी एरर माइनस नहीं होता है।
नहीं होता,
अब डेल्टा ए बाई ए कितना परसेंट है भैया, एक परसेंट, तो दो मल्टीप्लाई एक, डी बी कितना बोलना पुत्र दो, और ये पांच बट्टा दो, डी सी कितना बोलना दो दे रखा है, और डी कितना है डियर चार, तो ये तेरा दो, ये तेरा छह, ये तेरा पांच, ये तेरा आठ, तो आठ पांच तेरह, तेरह आठ इक्कीस परसेंट आंसर आ गया।
एक परसेंट हो गया, एक दो दो देर का है, चार देर, आठ तेरह तेरह इक्कीस, इक्कीस परसेंट की एरर आ गई।
ये अब है तो बहुत इजी, बट भैया एग्जाम में क्वेश्चन नंबर चार दिलाता है कई बार।
और ये क्वेश्चन कई बार पूछा भी जा चुका है,
नहीं, एरर का सबसे प्यारा क्वेश्चन है, एरर बनती है यहीं से देखा जाए तो। और इसमें खास बात है कि माइनस कभी नहीं होता हमेशा, क्योंकि त्रुटि त्रुटि होती है, त्रुटि माइनस क्या होती है,
मैक्सिमम एरर पूछता है इसके अंदर, तो वो प्लस ही करनी होती है।
वो प्लस करनी होती है। आगे चले, हाँ तो सुखदेव सर ये क्वेश्चन है, इसको मैं ट्रिक से करता हूं, आप उसके तरीके से कर देना।
बिल्कुल बिल्कुल,
ये प्रश्न है, वो कहता है कि new system of unit of propose in which unit of mass alpha है, लेंथ बीटा है, टाइम गामा है, what will be the value of five joule in the new system. तो भाई जूल किसका मात्रक है, एनर्जी का।
एनर्जी का
एनर्जी क्या होती है, M one L two T minus two.
L two T minus
M का मतलब क्या हुआ, मास अल्फा, एल का मतलब लंबाई, टी।
मास हो गया,
लेकिन इसका वो ठीक उल्टा होता है, क्यों फॉर्मूला क्या होता है, N one mu one equal to N two mu two. लेकिन मैं कहता हूं आप व्यूमा लिख लो, व्यूमा लिख के इनको उल्टा कर दिया करो। तो एम एक बार आया अल्फा माइनस वन, बोलो हाँ ना, लंबाई कितनी बार आई, दो बार, तो बीटा, बीटा माइनस टू, और टी कितने, गामा कितनी बार आया, वो क्या हो गया प्लस टू।
माइनस टू हो गया,
तो कौन सा आंसर हो गया भैया, सेकंड, पांच से गुणा करना ही करना है।
बिल्कुल।
तो ये एक ट्रिक्स ही है, आप इस तरीका बता दें इसका।
देखो इसका तरीका अपन करते हैं N one U one equal to N two U two से, N one U one equal to N two U two हो गया।
Yes, N one U one equal to N two U two U two,
तो एन वन तो अपना हो जाएगा फर्स्ट यूनिट सिस्टम और एन टू हो जाएगा अपना, ये हो जाएगा फर्स्ट सेकंड यूनिट सिस्टम।
हाँ तो नीचे आएगा, नीचे आएगा तो उल्टा हो जाएगा।
बिल्कुल। तो अपने को यहाँ पे पूछ रहा है कि फाइव जूल की वैल्यू कितनी हो जाएगी इस यूनिट सिस्टम में, तो इसको अपन बोल देते हैं कौन सा हो जाएगा अपने पास, ये हो जाएगा एस आई यूनिट सिस्टम बोल दो इसको आप, या एम के एस बोल दो, और इसको अपन बोल देंगे न्यू यूनिट सिस्टम बोल देंगे इसको।
यस यस, ये न्यू बोल दो, न्यू बोल दो, ये लो जी
तो एस आई के अंदर एन वन कितना दे रखा अपने को, फाइव दे रखा है, ठीक है।
पाँच, यस जूल हो जाएगा,
और you one कितना हो जाएगा, जूल हो जाएगा, तो जूल को अपन लिख सकते हैं किलोग्राम, ये हो जाएगा मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा।
सेकेंड स्क्वायर।
इसकी यूनिट लिख दिया अपन ने।
एन टू निकालना है, you to
एन टू निकालना है अपने को, इसके बाद में you to. अब अपने को इसकी यूनिट देखनी है तो अल्फा के जी हो गया, तो इसको अपन बोलेंगे अल्फा के जी हो गया।
अल्फा, हाँ सही है,
और इसके बाद में बीटा मीटर, तो लेंथ का स्क्वायर कर देंगे, तो इसको अपन बोलेंगे बीटा स्क्वायर, या मीटर स्क्वायर हो जाएगा।
स्क्वायर हो गया, हाँ हाँ यस तीस गामा स्क्वायर, भाई साहब चीज़ तो वही आ गई,
और अपॉन सेकंड टाइम का क्या दे रखा है अपने को, गामा सेकंड दे रखा है, तो इसको गामा स्क्वायर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा।
चीज़ तो वही आ गई, तो आप इतना चक्कर पड़ती है क्यों?
बिल्कुल बिल्कुल वही आनी है। हाँ
सीधा है कि आप डायमेंशन लिखो और डायमेंशन पावर को उल्टा कर दो, बोलो हाँ या ना।
बिल्कुल
आगे बात, डायमेंशन लिखो और पावर को उल्टा कर दो, तरीका आपका सही है बट ट्रिक भी गलत नहीं है।
बिल्कुल,
आगे चलें, नेक्स्ट। फिर वही भाई साहब बहुत प्यारी चीज है, वो कहते हैं P Q R physical quantity having different dimension, which of the following combination can never be meaningful quantity, कि कौन सा संयोजन कभी भी एक अर्थपूर्ण राशि नहीं हो सकता।
बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है। बिल्कुल
अर्थपूर्ण राशि पी क्यू आर भौतिक राशियां हैं जिनकी विमाएं भिन्न भिन्न है, तो भिन्न भिन्न है तो माइनस नहीं हो सकता,
भिन्न है, नहीं हो सकता, बिल्कुल सही है, सही हो गया।
अर्थपूर्ण राशि नहीं हो सकती, कभी नहीं हो सकता।
हाँ, पी माइनस क्यू नहीं हो सकता, क्योंकि जो डिफरेंट क्वांटिटीज उनको ना अपन ऐड कर सकते हैं, ना उनको अपन सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं।
ठीक है ठीक है ठीक है, ये
ये हो जाएगा क्योंकि P और Q है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दी, ये और ये डिफरेंट है, हो सकता है P और Q का जो प्रोडक्ट है वो R के सेम हो जाए, तो इस केस में हो जाएगा।
ठीक है ठीक है, वो आर हो जाए, ठीक है, ये हो सकता ही है, ये हो सकता ही है, इसलिए केवल ये बाकी है, क्योंकि यहां तो है कि दो का हो सकता है ऐसा कुछ हो जाए जिसकी डायमेंशन are के बराबर हो।
ये भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल बिल्कुल हो सकता है। जैसे हो सकता है कि ये क्या आपके पास आई है और ये आर है और ये वोल्टेज हो गया, ये बराबर I R हो गया, ये एफ हो जाएगा, ये एम हो सकता है, ये ए हो सकता है,
हाँ सही है, वोल्टेज, यस बिल्कुल, क्या बात है, बिल्कुल बहुत प्यारी बात है। वही बात इसके साथ है, हो सकता है पी भी कोई चीज हो, आर भी स्क्वायर उसके बराबर हो जाए, तो विमाएं कई बार ऐसा मैच कर लेती है, तो बट ये कभी नहीं हो सकता।
बिल्कुल हो सकता है।
आगे चले, आगे चलो, आर का मान ये है, are to का मान है, दोनों को श्रेणीक्रम में जोड़ दिया, आ जाए भाई करा दो।
ये बहुत तो एरर है तो
ये तो मस्त, ये सबसे ज्यादा बार पूछा क्वेश्चन है भैया।
बिल्कुल। देखो सीरीज है तो सीरीज की बात करें तो बिल्कुल आर इक्वल टू क्या होता है, R one plus R two होता है।
आठ सौ हो गया पहले तो, यस सर,
आजकल छठवीं सातवीं क्लास के बच्चे भी इस फॉर्मूले को जानते हैं।
ओ प्रीफर्ड जानते हैं आजकल, आठ सौ हो गया वो तो,
हाँ, तो बिल्कुल अपने पास ये हो जाएगा पाँच सौ इंटू प्लस तीन कितना हो जाएगा, आठ सौ हो गया।
आठ सौ। अब एरर की बात करें, ये सही है,
अब अपन बात करते हैं एरर की बात करते हैं, तो डेल्टा आर इक्वल टू होता है अपने पास डेल्टा आर वन प्लस क्या होता है डेल्टा are to होता है।
यस
अब यहाँ पे ध्यान ध्यान देना है कि अपने पास जैसे X equals to A plus B है या X equals to A minus B है, चाहे प्लस हो चाहे माइनस हो, जो एरर है वो तो एड ही होती है, यहाँ पे प्लस होती है।
हम्म सही है सही है, वो प्लस ही आएगा, यहाँ प्लस ही आएगा। हाँ
मैक्सिमम अपने को पॉसिबल एरर इसके अंदर पूछी जा रही है।
हाँ
तो डेल्टा आर वन अपने पास हो जाएगा तीन हो जाएगा और डेल्टा आर कितना हो जाएगा चार, तो ये अपने पास सात हो गया।
हाँ चार सात प्लस माइनस सात,
तो अपन बात करते हैं सीरीज में रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू हो जाएगी आठ सौ हो गया और प्लस माइनस कितना हो जाएगा सात हो।
हाँ प्लस माइनस सात सात, बस सीधी सी बात है।
ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है।
बड़े स्टैंडर्ड क्वेश्चन है भाई, सिंपल तो एग्जाम आता है, NEET में आता है क्या और।
बिल्कुल
चलो आगे चलें, बोर्ड खाली करें, आ जाओ आप वो इस पे बता दो।
ये वाला देखो क्वेश्चन है, इसमें अपने को दे रखा है कि एक संदूक का ग्रोसर तुला द्वारा मापित द्रव्यमान कितना दे रखा है अपने को two point three K G दे रखा है, ठीक है ना।
two point three K G है।
तो ये अपने पास हो जाएगा टू पॉइंट थ्री के जी हो जाएगा।
यस पुत्र,
अब इसके बाद में ये अपने पास में दो कॉइन है, ठीक है ना, और इन दोनों का मास अपने को दे रखा है, इसका मास और इसका मास अपने को दे रखा है।
ये सही है
तो यहाँ पे ये ग्राम में है, तो इसको अपन क्या करेंगे किलोग्राम में कन्वर्ट कर देंगे।
सही है,
तो किलोग्राम में कन्वर्ट कर देंगे तो कितना देगा point zero two zero one five हो गया और point zero two zero one seven हो गया, और इनको अपन ऐड कर देते हैं इस प्रकार से, तो कितना हो जाएगा दो तीन जीरो चार तीन और ये अपने पास में दो आ गया, ठीक है।
two, yes, two zero one seven, yes पुत्र सही है, ठीक है
अब यहाँ पे अपने को देखना है कि इसमें डेसिमल के बाद में कितने डिजिट है, केवल एक डिजिट है, और इसके अंदर डेसिमल के बाद में कितनी दो डिजिट है और इसमें दो डिजिट है, तो लिस्ट कितना है वन है, तो अपने को इसका राउंडिंग ऑफ करना पड़ेगा।
सही है, एक डिजिट है, दो डिजिट है, वन है,
तो टू पॉइंट थ्री हो गया, फोर का राउंडिंग ऑफ करेंगे तो फोर तो फाइव से छोटा है, तो इसको अपन हाँ तो इसको अपन ड्रॉप कर देंगे फोर को, तो टू पॉइंट थ्री अपना आंसर आ जाएगा इसके अंदर।
ये सार्थक अंक आ गया, नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट आ गया, सही सही। ये बहुत, ये क्वेश्चन किसका हो गया, बिल्कुल है, और सार्थक अंक का क्वेश्चन हो गया, नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट का नंबर है।
एन सी ई आर टी में बिल्कुल इतना एज it is question दे रखा है, हाँ
ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है भैया, यूनिट, डायमेंशन, सिग्निफिकेंट नंबर, इन सब में से क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में।
सिग्निफिकेंट फिगर्स।
आगे चलें डियर, चलें
ये कह रहा है कि एक वस्तु को एच ऊंचाई की मीनार से क्षैतिज दिशा में रूट टू जी एच वेग से प्रक्षेपित किया जाता है, क्षैतिज धरातल पर मीनार से एक्स दूरी पर जाकर के गिरता है। तो ये तो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल का बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, तो इसके अंदर तो आर का सीधा फॉर्मूला अपन ध्यान में रखते ही है।
सीधा
तो आर इक्वल टू क्या होता है, you into क्या होता है, टी होता है, ठीक है ना।
टी होता है,
यू से अपन इधर की तरफ फेंका और टी इसको ड्रॉप करने में टाइम लग जाएगा, तो यू का यू हो गया और टी इक्वल टू सब जानते हैं अपन root of two H by G होता है।
यस यस, जी होता है,
तो यहाँ से आर की वैल्यू अपने को दे रखी है, क्या दे रखी है, एक्स दूरी पे जाके गिरता है, तो ये अपने पास एक्स हो गया और यू अपने को दे रखा है root two G H, तो ये हो जाएगा root two G H हो गया और multiply by root of two H by G हो गया, जी से जी और टू एच आ गया, तो एक्स इक्वल टू कितना देगा टू एच डायरेक्ट।
सही, यस सर, two G H, H multiply H by G, G से जी काट दो, टू एच बच गया, टू एच ठीक मार दो, टू एच, यस। अब डायरेक्ट फॉर्मूले भाई, अब ये तो याद रखने पड़ेंगे सीधे।
हाँ
नेक्स्ट आगे चले, अब ट्वेंटी सिक्स पे आ जाए, फिर एरर का क्वेश्चन आ गया।
ये वाला एरर का क्वेश्चन आ गया, तो
देखो इसमें सिंपल बात है, अगला क्या कहता है कि जी का एरर निकालना ना, तो सबसे पहले आप सही करो, जी तो उधर लो, तो ये क्या आएगा तेरा four pi square L upon T.
four pi square T square हो जाएगा,
अब चेंज किसमें चाहिए, जी में चाहिए ना, तो delta T S T square, तो डेल्टा जी अपॉन जी, इसको भूल जा, इसको भूल जा, मतलब ही नहीं।
T square पर T square, हाँ टी स्क्वायर, हाँ हाँ बिल्कुल delta L by
तो एल क्या हो पुत्र, delta L upon L minus लगा दे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, डेल्टा टी बाई टी, बस। अब डेल्टा एल बाई एल क्या है, एक मिलीमीटर की शुद्धता किस में है, सौ दस सेंटीमीटर में है, तो उसको चेंज कर मिलीमीटर में, तो वन अपॉन क्या कर दूं, हंड्रेड कर दूं।
हंड्रेड कर दो,
अब अब तू क्या प्लस कर दूं इसको two, delta T by T क्या है,
बिल्कुल plus. डेल्टा टी जो लिस्ट काउंट है वो एक बटे पचास कर दो,
एक से पचास है, तो एक बटा पचास कर दें इसको, एक बटा पचास कर दें, ये ले। तो अब तेरे सामने है ये वन अपॉन हंड्रेड है, ये टू बाई फिफ्टी है,
फोर बाई हंड्रेड आ जाएगा ये तो, हाँ फिफ्टी, तो इसको फोर बाई हंड्रेड लिख देते हैं, one by hundred, five by hundred हो गया तो पाँच परसेंट हो गया, पाँच परसेंट, हाँ सौ से मल्टीप्लाई,
ये टू बाई फिफ्टी है, टू बाई फिफ्टी है, यस sir सही है, पाँच परसेंट हो गया सीधी सी बात। इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सौ से ना, ये ये सौ से मल्टीप्लाई कर दो, तो सौ से करोगे ये एक हो गया, ये चार हो गया, आंसर क्या आ गया, पाँच परसेंट आ गया। तो देखो एरर के हमने दो तीन क्वेश्चन लिए और उनके लॉजिकली एरर की सारी प्रॉब्लम आपकी सोल्व होगी। आगे चले पुत्र, चलो हो जाओ शुरू, ये तो यार एग्जाम आया हुआ है।
बिल्कुल एग्जाम है वो।
यस
एक मेट्रो स्टेशन पे एक लड़की है, वो टी वन टाइम में क्या करती है, स्थिर चलायमान सीढ़ी पर चलती है, कोई सीढ़ी है, अब इसके ऊपर पहले तो लड़की चलती है, तो लड़की चलती है, टाइम कितना दे रखा है अपने को, टी वन दे रखा है, तो टाइम इक्वल्स टू क्या देगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होगी, डिस्टेंस एल मान लो आप, और स्पीड क्या देगी, वेलोसिटी ऑफ ए गर्ल, क्योंकि लड़की चल रही है, जो सीढ़ी है वो रेस्ट में, तो यहाँ से अपने पास आ जाएगा velocity of girl equals to क्या देगा, L upon T one आ गया, क्योंकि ये अपने को रिक्वायर्ड होगा अभी थोड़ी देर बाद में।
सही है, यस सही है, समय टीमा गल ठीक है, टी वन।
अब अपने को दे रखा है यदि वह चलायमान सीढ़ी पर स्थिर रहती है,
अब फिर वो वो जाना ना बच्चों, ये सीढ़ी वो जो सिनेमा हॉल में मॉल में होती है, जो मॉल में होती है ना, ऐसे कई बार वो रुकी हुई होती है तो हम चढ़ते नहीं, वो साथ खुद चढ़ती रहती हो।
एस जिसको एस्केलेटर अपन बोलते हैं, हाँ
यस यस
सही बात। तो अब की बार क्या है कि जैसे मतलब वो लड़की स्थिर रहती है और सीढ़ी उसको ऊपर की तरफ ले जाती है टी टू टाइम में, तो टाइम कितना देगा T two, time equals to क्या देगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, इसको अपन बोल देंगे वेलोसिटी ऑफ एस्केलेटर हो गया।
हाँ चल रही है, ठीक है, T two डिस्टेंस तो वही है, बिल्कुल सही कह रहा है,
तो यहाँ से अपने पास आ जाएगा velocity of escalator equals to L upon, इसको अपन बोल देंगे टी टू बोल देंगे, ठीक है।
यस पुत्र।
अब ये कह रहा है कि जैसे गतिमान सीढ़ी पर उसके द्वारा चढ़ने में लिया गया समय क्या हो जाएगा, सीढ़ी भी चल रही है और लड़की भी चल रही है, तो टोटल टाइम कितना देगा, तो टाइम इक्वल्स टू देगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस कितनी हो जाएगी टोटल एल ही, डिस्टेंस तो वही रहनी है।
अब अगली बार वो बच्चा चल रहा है, चल रही है, हाँ एल यस हाँ
अब की बार जो स्पीड है वो दोनों की एड हो जाएगी, दोनों को जोड़ देते हैं, तो क्या हो जाएगा अपने पास V G plus V E होती है, तो वी जी कितना देगा L upon T one हो गया, और प्लस क्या देगा एल अपॉन ये अपने पास टी टू हो गया।
वो जोड़ जोड़ दो, V G plus V L T one T two,
तो एल को अपन कॉमन लेकर के काट देंगे, तो यहाँ पे इसका एल सी एम आ जाएगा कितना आ जाएगा T one T two, T one T two, नीचे आ जाएगा T one plus T two आ जाएगा।
ऊपर चला जाएगा T one T ऊपर चला जाएगा, नीचे T one plus T two, third answer हो गया आपका, आपका थर्ड आंसर हो गया।
थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट,
चलो यस बिल्कुल सही बात है डियर। आप कहाँ पहुंच गए अपन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पहुंच गए, आराम से हो रहा देखो ना बच्चों।
बिल्कुल आराम से।
ये वीडियो सॉल्यूशन आपको इस प्रकार देने का मतलब है कि आप इस लास्ट टाइम पूरा गो थ्रू, आज भैया सत्रह मार्च को हम वीडियो सोल्व कर रहे हैं, सात मई तेईस को एग्जाम है, दिन पचास ही बचे हैं अपने पास। फिर आगे चले डियर,
ये अपने को एक्स एक्स के अनुदिश गति करी वस्तु की पोजीशन अपने को दे रखी, वेग अपने को बिल्कुल बिल्कुल
ये यार मैं करूंगा, मेरा लाडला क्वेश्चन है। देख देख पुत्र, ऐसा एक्स दिया हुआ है है ना, तो एक्स इक्वल टू है A plus B T square. और मुझे क्या चाहिए भाई? वेलोसिटी। सुन लो, एक्स का एक बार करो डिफरेंस क्या आएगा? वेलोसिटी आएगी।
We आएगा,
आ जा भैया, चलो इसको एक बार अवकलन कर लें, तो अवकलन करेंगे तो ए तो क्या हो गया जीरो, ये क्या हो गया टू बी टी।
जीरो आ गया, टू बी टी
अब अगला क्या कहता है, दो सेकंड पे, तो इसकी वैल्यू पुट कर दो, तो आंसर क्या आ गया चार बी, ठीक है।
और बी की
और बी का मान क्या है दो पॉइंट पांच, चार को गुणा करो दो पॉइंट पांच कितना हो गया दस हो गया।
दस आ गया।
लो जी, बात वहीं घूम रही है, देखा जाए तो नया क्वेश्चन होता ही नहीं है। मैं बार बार एक बात करूं डियर, फिजिक्स मुश्किल नहीं है, मुश्किल तो आपकी बायो होती है, देखा जाए तो बहुत लंबी है, सब कुछ याद रखना पड़ता है।
बिल्कुल
मतलब ये अफवाह बना रखी है कि बायो तो ईजी है, फिजिक्स मुश्किल हार्ड है, ऐसा नहीं होता है। आगे चलें, फिर आप देखें, एक वस्तु ए त्वरण ए से विरामावस्था शुरू होती है, दो सेकंड पश्चात एक दूसरी वस्तु त्वरण बी से विरामावस्था प्रारंभ होती है। यदि एक के शुरू होने के बाद ये पांचवें सेकंड में एक समान दूरी तय करते हैं, अनुपात ए वन अनुपात ए टू क्या होगा?
बिल्कुल।
आ जाओ, शुरू हो जाओ भैया। ये फिर
देखो यहाँ पे अपने को दो वस्तुएं दे रखी है, एक तो अपने पास वस्तु ए है और एक अपने पास वस्तु बी है।
यस यस बी है बेटा जी
इसका प्रारंभिक वेग जीरो, इसका भी जीरो हो गया।
zero, A one A two,
इसका एक्सेलरेशन क्या है ए वन और इसका एक्सेलरेशन क्या है ए टू है। अब देखो ये कह रहा है कि जो वस्तु ए है वो तो टी बराबर जीरो पे स्टार्ट होगी और ये वस्तु बी है ना वो दो सेकंड बाद में स्टार्ट हो रही है और एक का पांचवा सेकंड, तो जो ए का कौन सा हो जाएगा पांचवा सेकंड हो जाएगा, वो इसका कौन सा हो जाएगा थर्ड हो जाएगा।
yes हम्म बात शुरू हुई तो उसका सातवां हो जाएगा।
दो सेकंड लेट है ना, ये दो सेकंड लेट है, तो इसका तीस
अच्छा तो लेट है तो हाँ ठीक ठीक है। अच्छा पांच सेकंड में एक समान दूरी तय करते हैं शुरू होने के बाद, हाँ
पांचवें सेकंड में, बिल्कुल, तो इसका पांचवा हो गया, इसका तीसरा हो गया और दोनों बराबर डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं।
सही है सही है,
तो कभी भी इस प्रकार की बात हो जाए फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो एस एंथ वाला फॉर्मूला लगने वाला है यहाँ पे।
हाँ सही बात है,
तो अपन जानते हैं एस एंथ का फॉर्मूला क्या होता है, u plus a by two into two n minus one होता है।
two n minus one one, ठीक है, जीरो है, सही है,
तो u तो जीरो हो गया, दोनों का एस बराबर कर देते हैं, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे a one by two, two n minus one, दस माइनस एक कितना देगा नौ आ गया, बराबर A two by two हो गया और two n minus one तो कितना देगा five आ जाएगा।
to दस दस माइनस एक नौ equal to two और multiply five five five, तो ये इसे काट दे और A one by five by nine,
टू से टू को काट देंगे तो a one five by nine, ये अपना पॉइंट
ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, इसको बोलते हैं एनवे सेकंड में। यहां मैं एक बात करना चाहूंगा, एन सेकंड और एनवा सेकंड, इसका एग्जांपल है मेरा।
एन
एक आदमी चार रोटी खाता है, एक चौथी रोटी खाता, फर्क है, चार रोटी खाता चार खा गया, एक ने भी चौथी रोटी खाई, इसका मतलब तीन उसने नहीं खाई, तीन कोई थाली में से और खा गया, तो चार सेकंड में चली दूरी और चौथे सेकंड में चली दूरी, ये वही चीज है यहाँ पे
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मतलब एन में सेकंड का मतलब होता है एन माइनस वन से लेके एन तक का टाइम होता है, ठीक है।
एन तक का टाइम होता है। यस
यहाँ पे एक चीज बॉस, ये क्वेश्चन बड़ा प्यारा क्वेश्चन बनता है, एस एन इक्वल टू, इसकी डायमेंशंस देखें तो ये तो एस होगी, डिस्टेंस होगी, मीटर होगी, यू ये मीटर पर सेकंड हो गया और ये ए ये अपने पास मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो गया।
हाँ सही है सही है
तो ऐसा पूछा जाता है कि ये वाला जो फॉर्मूला है वो डायमेंशनली करेक्ट है कि इनकरेक्ट है।
सही बात है,
ये फॉर्मूला बच्चों डायमेंशनली करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे जो यू है इसके मल्टीप्लाई में अगर इसका अपन डेरिवेशन करते हैं तो यहाँ पे बनता है u into T, but T की वैल्यू यहाँ पे वन होती है, इसके मल्टीप्लाई में टी भी है, ठीक है ना।
सही है, T वन होती है, टी भी है।
तो ये डायमेंशनली करेक्ट है, इस बात को अपने को ध्यान में रखना है।
Thank you. आगे चले, ये सुखदेव पुत्र एक बहुत प्यारा क्वेश्चन है। ये कहता है कि ए और बी दो बच्चे हैं, अपने स्कूल जाते हैं, स्कूल तो एक जगह होगी, घर अलग अलग है, घर अलग अलग स्कूल एक ही है। वो कहते हैं पी तथा क्यू पर लौटने पर स्थिति एक्स टी ग्राफ दर्शाता है। वो कहता है गलत कौन है? तो एक बात सुनिए, एक्स और टी का ग्राफ है, तो एक्स और टी के ग्राफ में आप जानते हो कि जब भी एक्स और टी के ग्राफ की जो स्लोप होती है ना, वो मैं बताती है, वी को बताती है।
वी को बताती है।
अब तू देख, स्लोप ज्यादा किसकी है? बी की है।
बी की स्लोप ज़्यादा है,
तो बी की स्लोप ज्यादा है, इसका मतलब बी की स्पीड ज्यादा है और ए की स्पीड कम है, ये हुई ना बात।
ज़्यादा हो जाएगी, कम हो जाएगी।
तो इसका मतलब है कि पहुंचे एक साथ, तो बी की स्पीड ज्यादा है और ए की स्पीड कम है, तो ए बी की तुलना में स्कूल से अधिक निकट रहता है।
बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ए तो देखो ए का तो घर यहाँ पे पी पे है, हाँ
सही बात है। स्पीड धीरे है, स्पीड धीरे है क्यों? घर नजदीक है। ए बी की तुलना में स्कूल जल्दी रवा हो सकता ही नहीं है, तो ए बी की तुलना में अधिक तेज चलता ना, बी अधिक चलता है, इसलिए एक चीज आपकी क्या हो गई, गलत हो गई।
बिल्कुल ये गलत होगी। और ग्राफ से भी सीधा दिख रहा है अपने को कि ए तो टी बराबर जीरो पे स्टार्ट हो गया और बी यहाँ से स्टार्ट होता है, तो पहले ए रवाना होता है, बाद में बी रवाना होता है, हाँ एक साथ पहुँचते हैं।
हाँ सही है, सही बात है, सही है, और एक साथ पहुंचते हैं,
ए तो यहाँ पे इसका घर है पी पे और बी का घर कहाँ पे, क्यू पे, तो नज़दीक कौन रहा, पी।
सही है, क्यों पर है सीधा,
तो यहाँ पे स्पीड है वो बी की ज़्यादा है, जबकि थर्ड ऑप्शन कह रहा है कि ए बी की तुलना में अधिक तेजी से चलता है।
वो गलत है, एक्चुअली गलत पूछा, गलत हो गया इसलिए वो।
बिल्कुल हाँ ये तो गलत हो गया,
आगे चले, ये देखो एक्स अक्ष पे गति कोई है, एक्स और टी में ग्राफ है, भाई सिंपल बात है, देख एक्स और सेम बात है, तो इसकी तो कोई स्लोप है, तो यहां तो वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है, और यहां वेलोसिटी क्या है, जीरो है।
वही बात हो जीरो,
तो क्या कहता है, ग्राफ चित्र में दर्शाता है कण विरामावस्था में ना, कण लगातार ना, कण का समय टी नोट तक वेग बढ़ता है ना, कण समय टी नोट तक नियत वेग चलता है, उसके बाद ही रुक जाता है।
बिल्कुल सही है, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो गया।
मतलब कर्व इतने सिंपल हैं, और ये मैं मानता हूं हर टीचर बहुत आराम से पढ़ाता है, लेकिन ध्यान देता कौन है। आगे चले भाई स्टूडेंट्स, यदि आप टीचर को क्लास में ढंग से को फॉलो कर लें, एन सी ई आर टी पढ़ लेना, उसके बाद बचता ही नहीं है कुछ। आगे चले भाई थर्टी टू पे,
ये कह रहा है कि एक बस है दस मीटर पर सेकंड की चाल से एक सड़क पर गति कर रही है,
सही है। देख ये ये एक डायग्राम बनाएंगे, ये एक लाडला पर दूसरी तरफ ये कहता है बस है दस मीटर पर सेकंड, ये ये एक मान लें कि बस है, ठीक है डियर, इसकी स्पीड क्या है दस मीटर पर सेकेंड, ओके। अब एक स्कूटर वाला सौ सेकंड में बस से आगे निकलना चाहता है, सौ सेकंड ही सही है, सौ सेकंड में यदि बस स्कूटर वाले से एक किलोमीटर आगे, मैं इसका सीधा तरीका मेरे पास याद आ गया मेरे को, एक किलोमीटर आगे है, ठीक है डियर, और वो इससे सौ सेकंड में आगे निकलना चाहता है, तो बताओ स्कूटर वाले की बस का पीछा करने के लिए चाल क्या होगी।
सौ से
देख मेरी बात ध्यान सुन, बस चल रही है ना, सौ सेकंड में बस से आगे निकलना चाहता है, तो ये सफर कितना करेगा, सौ सेकंड, तो ये बस कितना चलेगी, सौ सेकंड चलेगी, तो ये सौ सेकंड में कितना चलेगी, वेग बराबर दूरी बटा समय, दूरी बराबर वेग गुणा समय, दूरी कितना दस गुणा सौ, कितना हुआ हजार, कितना चलेगी हजार, हजार चलेगी डियर, और ये किलोमीटर पहले से है तो कितना हो गया दो हजार, तो स्कूटर कितना चलेगा
बिल्कुल सौ से हजार हजार हो गई, हजार हजार पहले दो हजार हो गई, दो हजार चलना पड़ेगा इसको,
दो हजार चलना पड़ेगा, ठीक है ना, दो हजार चलना पड़ेगा और टाइम सौ है, तो दो हजार सौ का भाग दे, स्पीड क्या होगी
टाइम सौ ही है, बीस हो या फिर उसके बाद में इसको अपन ऐसे सिंपली रिलेटिव से भी देख सकते हैं।
बीस मीटर पर सेकंड। जरूरत क्या है कि अपना फड्डा लगाना है यार, भाई फिजिक्स क्यों लगा रहा है?
हाँ बिल्कुल सही है।
एक बता, हर जगह आप क्यों लगाते हो फिजिक्स? मुझे समझ नहीं आई बात की, क्यों लगाते हो फिजिक्स?
आप बहुत सारे क्वेश्चन तो बहुत सिंपल होते हैं।
अरे फिर सुन ले यार, ये स्कूटर है, भूल जा फिजिक्स, ये स्कूटर है, वो बस है। वो कहता है कि कितना आगे है, एक किलोमीटर, और वो उसको सौ सेकंड बाद दोनों क्या हो जाएंगे, एक हो जाएंगे।
एक किलोमीटर है, एक हो जाएगी
तो ये भी सौ चलेगा, वो भी चलेगा ना, वो सौ कितना चलेगा, हजार।
बिल्कुल, हजार,
तो हजार तो बस चली गई, तो हजार तेरे से बस पहले आ गई थी, अब तेरे तू जहां तूने बस को पकड़ी तो बस कितनी दूर होगी, दो हजार।
दो हजार हो गई,
इसको उतरना कितना पड़ेगा, दो हजार। कितने सेकंड में, सौ सेकंड में।
सौ सेकंड, बीस हो गई।
कितनी स्पीड होगी, बीस। कहां फिजिक्स का हमारी इसमें। नेक्स्ट आगे आ जा, फिर वही सेम कहानी दी। वो कहता है एक कण है, ए से प्रारंभ होके सीधी रेखा पथ पे चलता है, ये कौन है, इसका त्वरण है, ये चल रहा है।
ये देर का है,
पी क्यू क्या है, नियतांक है। अक्ष बिंदु ए से तथा एक्स बिंदु ए से दूरी है।
ए से दूरी, ए से चलता है, हाँ वो होता है।
कण बिंदु बी पे रुकता है, तो कण का अधिकतम वेग क्या है?
अधिकतम वेग कितना जाएगा,
अब भाई सुन ले, अधिकतम वेग का मतलब है त्वरण जीरो करना है, त्वरण जीरो कर दो, चलो त्वरण जीरो करो,
त्वरण जीरो करना है, सबसे पहले त्वरण जीरो कर देते हैं अपन, तो a बराबर p minus Q x हो गया, तो x बराबर x बराबर p by Q आ गया अपने पास, ठीक है।
तो p बराबर क्यू एक्स है, तो x बराबर p by Q, सही है,
और जब कभी भी अपने को a और x के बीच में रिलेशन दे रखा है तो अपन ने जो बात की थी अभी वही हो जाएगा, a बराबर v d v by d x आ जाएगा बिल्कुल।
सही है, सही है, यस,
तो फिर उसके बाद में इसको अपन कर देते हैं आगे सॉल्व।
बढ़ो आगे बढ़ो,
तो देखो अपने को यहाँ पे दे रखा है a equals to p minus q into x हो गया, और अपन जानते हैं कि a बराबर v d v by d x.
x D S,
अभी अपन ने यहाँ पे इसको प्रूव भी किया था चेन रूल से, बिल्कुल।
वो वो अभी जो पहले क्या क्वेश्चन है ये,
तो यहाँ से अपने को निकालना है, क्या निकालना है, v निकालना है, ठीक है ना।
यस पुत्र,
तो अपन बोलेंगे v d v equals to क्या देगा, p minus Q x हो गया,
p minus नहीं p dot,
p minus है, p minus q x into क्या देगा, डी एक्स हो गया।
अच्छा minus minus d x, यस
अब इसका अपन क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे, तो कर लेते हैं इंटीग्रेशन।
yes, zero से भी
तो जीरो से लेकर के कहाँ तक, v कितना हो जाएगा जीरो, और जीरो से लेकर के क्या देगा v हो जाएगा, जीरो से लेकर के x, और x की वैल्यू अपने निकाल रखी p by Q हो गया, तो ये अपने पास है p by Q हो गया।
we we तक, वी तक, और वो जीरो से एक्स, एक्स निकाल रखिए, सही है,
तो v का क्या देगा अपने पास we square by two आ गया, और इसके बाद में p का क्या देगा, पी एक्स हो गया, तो p और x को अपन क्या बोलेंगे, p by q minus, और इसके बाद में q का q और x का एक्स स्क्वायर बाई टू आ गया, एक्स स्क्वायर, तो x की स्क्वायर कर देंगे अपन, तो हो जाएगा अपने पास है p square by q square हो जाएगा।
yes यस, Q Q x square, हाँ हाँ, यस,
तो ये अपने पास हो जाएगा पी स्क्वायर बाई क्यू और माइनस क्या देगा p square by two q, तो ये अपने पास है p square by two q आ गया, p square by two q आ गया, टू से टू काट दिया तो p by root Q, तो v equals to p by
हम्म हम्म टू से टू काट दे तो P by root Q आ गया, P by root Q आ गया। मतलब वही चीज बार बार काम आ रही है, ये बहुत बड़ा फंडा है।
वही बात।
ये बहुत काम आता है। नेक्स्ट चले, आगे चले, थर्टी फोर में आए, चलो शुरू हो जाओ।
ये तो और भी सिंपल सा क्वेश्चन है। एक वस्तु को एक तरल माध्यम में ए बराबर क्या हो जाएगा, जी माइनस बी वी. देखो अपन जानते हैं कि अगर वैक्यूम में रिलीज करेंगे तब तो ए बराबर जी होगा।
जी हाँ, विस्कोसिटी फोर्स, विस्कोसिटी फोर्स लगेगा।
यहाँ पर जो माइनस बी वी आ रहा है वो किसकी वजह से, विस्कस फोर्स की वजह से आ रहा है। जी गुरुत्वीय त्वरण है, बी कोई कांस्टेंट है, छोड़ने के लंबे समय पर साथ ये नियत यानी टर्मिनल वेलोसिटी की बात कर रहा है, सीमांत वेग। अब सीमांत वेग मतलब नियत चाल हो जाएगी, इसकी स्पीड अगर कांस्टेंट होगी तो एक्सेलरेशन जीरो और एक्सेलरेशन जीरो करते अपना आंसर आ रहा है, तो ए बराबर जी बाई we.
हम्म जी भाई भी हो गए तो कुछ है ही नहीं।
बहुत सिंपल,
thank you, आगे चले। ये फिर मेरी बात आ गई, देख क्या कहता है डियर, we और टी में कर्व है और इसे डिस्टेंस पूछिए।
बिल्कुल
देख मेरी बात सुन, वी और टी के बीच कर्व खींचोगे, देखो एक बात सुनना, v equal to होता है s by T, तो s equal to होगा v multiply t, तो v और t का मल्टीप्लाई s है, बट यहाँ लफड़ा है क्या, यदि पूछता हमसे विस्थापन है तो फिर हम क्या करते हैं, ऊपर का एरिया माइनस नीचे का एरिया करते हैं, या डिस्टेंस पूछिए तो ऊपर का एरिया प्लस नीचे का एरिया, सीधी सी बात है। तो सीधा करें अपन, तो ये एरिया कितना है देख, सीधा बोले ये बीस गुणा दो कितना है चालीस, ये कितना है हाफ, हाफ गुणा बीस गुणा दो कितना बचा बीस, ये तेरा कितना बचा एक गुणा बीस,
चालीस आ गया, हाफ बीस इंटू दो बीस आ गया, बीस,
ये तेरा फिर क्या होगा हाफ गुणा एक गुणा बीस दस, ये भी दस, तो ये बीस चालीस साठ सौ।
फिर ट्रायंगल बन जाएगा इंटू दस, और नीचे वाला भी दस आ गया, दस आ गया, साठ सौ सौ फर्स्ट ऑप्शन
बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन हो गया। कहने का सीधा मतलब है, हाँ लेकिन डियर एक बात ध्यान सुनना, यहां ये आपसे विस्थापन पूछ लेता तो फिर दस क्या हो जाता माइनस, ये कैसे हो गया आंसर क्या बचता आपका अस्सी आंसर होता है इसका।
माइनस अस्सी,
ये ध्यान रखना चीज का, क्योंकि वेक्टर है या स्केलर है।
जीरो से लेके चार तक तो आगे चल रहा है और चार से पाँच तक पीछे चल रहा है।
हाँ पीछे आ गया, आगे घुमाओ, चलो वापस आगे चलो। हाँ तो दोस्तों अब हम लेके आते हैं अरुण सर को छत्तीसवें क्वेश्चन से। पचास क्वेश्चन है, सुखदेव सर यहीं खड़े गए नहीं, आप सब चले गए, सब तीनों मिलकर कर रहे हैं हम लोग, मतलब एक बहुत एनर्जी हमारे इको फिजिक्स हमारे लिए, मतलब लास्ट के पचास दिन जो होते हैं पूरी टीम एंजॉय करती है इनको। और मैं फिर से आपको कमेंट कर रहा हूं आपसे कि दो हज़ार तेरह से लेकर दो हज़ार बाईस तक के NEET के पीवाईक्यू अपन यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट डालेंगे, बाईस मार्च से नवरात्र से लेके और पंद्रह अप्रैल तक सब साथी मिलकर अपलोड करके डालेंगे।
बिल्कुल।
तो दोस्तों शुरू करते हैं। देखो शुरू क्या कहता है, वो कहता है आप बताएं अरुण सर, आप बताएं।
एक कण की स्थिति आपको समय पर निर्भरता दे रखी है और आपसे पूछा गया कि वह स्थिति निकालो जहां आपकी अधिकतम चाल
चाल हो तो चाल देखो अक्ष, अक्ष को एक बार अवकलन करो dx by D T, ये क्या होगी वेलोसिटी, और एक बार दोबारा इसको करोगे तो एक क्या होता है dv by D T. तो आपको अधिकतम क्या करनी है चाल, मैक्सिमा मिनिमा करना क्या क्या करो अवकलन करके जीरो कर दो।
चाल बिल्कुल
तो dv by D T actual में क्या होता है ए होता है देखा जाए तो, तो ए जीरो का मतलब ही dv by D T होता है, इसका मतलब ही मैक्सिमा होता है।
ए होता है, बिल्कुल
अब इसका अपन एक बार अवकलन करें तो एक बार अवकलन क्या आएगा अठारह t minus three t square, पर ये तो कौन है dx by D T है, एक बार फिर करना पड़ेगा तो अठारह माइनस sixty equal to zero, तो टी की वैल्यू क्या आ गई थ्री।
अठारह T zero तीन, अब
अब पुट कर दो तो थ्री तीन नौ इक्यासी, इक्यासी माइनस सत्ताईस चौवन।
सत्ताईस, चौवन, सही आंसर।
ठीक है डियर, चलिए बोर्ड साफ कर लें वहां से, आगे बढ़े क्वेश्चन को सैंतीस, ये आप बताएं।
अगला प्रश्न है, एक पैंतीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से बारिश हो रही है, कुछ समय बाद हवाएं भी चल रही हैं और हवाओं की चाल भी दे रखी है पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर, और बस स्टॉप पर एक लड़का खड़ा हुआ है जिसके हाथ में एक छाता है।
बारिश हो रही हो,
किस ऊर्ध्वाधर कोण से आपको बारिश से बचना होगा? तो छाते को कितने कोण पर रखा जाए?
बना दिया नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, आ जाओ इस पे
बिल्कुल, तो आपनी जो चाल है वो बारिश की चाल तो है पैंतीस, तो आपको बारिश दिखानी है ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ पैंतीस। उसके बाद क्या करना है, आपको चाल दिखानी है व्यक्ति की या बच्चे की, जो भी हवाएं चल रही है। यहां पर हवाएं भी चल रही हैं, तो हवाओं की दिशा दिखानी है आपको पश्चिम की तरफ। ध्यान से देखिए, पूर्व से पश्चिम की तरफ दिखानी है, जो कि है बारह।
पश्चिम,
अब आपको निकालना है कि छाता किस दिशा में पकड़ना है। तो सिंपल सा प्रश्न है, बारिश भी आ रही है, हवा भी चल रही है, दोनों का सिंपल सा जोड़ करना है। एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है ये। अब उसके लिए आप देखिए परिणामी जो वेग आएगा वो आएगा इन दोनों का जोड़, और ऊर्ध्वाधर से कोण निकालने के लिए आपको ये वाला कोण देखना है।
यस, साफ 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 लिखा है किस ऊर्ध्वाधर कोण से ना,
कोण देखने के लिए ये रहा, बिल्कुल। तो यहां से आप देखिए आपको लंब दे रखा है, आधार दे रखा है, तो सिंपल सा है टेन थीटा का फॉर्मूला लगा दो, टेन अल्फा बराबर लंब बटे आधार, बारह बटे पैंतीस, अल्फा बराबर टेन इनवर्स पैंतीस।
थर्ड आंसर हो गया, तो थर्ड आंसर हो गया इसका। बड़ा सिंपल सा एक क्वेश्चन हो गया हमारा।
ठीक है, नेक्स्ट,
आगे फिर वही क्वेश्चन,
ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन। एक नदी पश्चिम से पूर्व की ओर पांच मीटर प्रति सेकंड की चाल से बह रही है। एक तैराक शांत जल में दस मीटर प्रति सेकंड की चाल से तैर रहा है। यदि वह दक्षिणी किनारे से बिंदु ए से शुरू होना चाहता है और उत्तरी किनारे के विपरीत बिंदु पर पहुंचना चाहता है, उसे किस दिशा में तैरना चाहिए?
इसका मतलब यहां चाह रहा पहुंचना, सीधी सी बात, ए से बी सीधा पहुंचना चाह रहा है, ये लो बना दो।
बिल्कुल सीधा। ये तो नदी की जो दिशा है, एंगल लिया है हमने ऊर्ध्वाधर दिशा, बिल्कुल
अच्छा एंगल किससे लिया है, किस दिशा में तैरना, वह दक्षिण किनारे के बिंदु ए शुरू होना चाहता है तो उत्तरी किनारे पे विपरीत बिंदु पहुंचता है, तो उसे किस दिशा में तैरना चाहिए, ठीक है,
east west north south।
Yes
तो वो चल रहा है पश्चिम से पूर्व की ओर, चाल बह रही है, तो ये तो आपको नदी की दिशा दे रखी है, नदी किस दिशा में बह रही है, तो ये जो बॉस ने बनाया उसी में ही आपको we are देखना है। ये तो हो गई नदी की दिशा। अब आदमी को बहना होगा या उसको अपने हाथ पैर मारने होंगे इस दिशा में, तब जाकर वो बिल्कुल सीधा पहुंच पाएगा।
यस,
तो ये वाला कोण आपको निकालना है। उसके लिए आपको व्यक्ति की शांत जल में चाल वो दे रखी है जो कि दस दस से वो खुद तैर सकता है, नदी उसको बहा के आगे ले जाएगी, मतलब हम बिल्कुल सामने पहुंच जाएंगे।
दस,
न्यूनतम दूरी का प्रश्न है ये।
यस,
इसके लिए इस कोण को निकालना है। इस कोण को निकालने के लिए आप ध्यान से देखिए, यदि आप ये इसको लंब मानेंगे, बिल्कुल ये आधार और ये कर्ण sine theta, sine theta निकालेंगे, साइन थीटा आ जाएगा आपका लंब बटे कर्ण।
तो आधार आधार बटे कर्ण कर्ण कोस थीटा कोस थीटा हो गया, so sine so sine sine पांच बटे दस,
तो we are आपको दे रखा है पांच बटे दस, एक बटे दो, थर्टी डिग्री आ गया।
पांच बटे दस, एक बटा दो, थर्टी डिग्री आ गया।
अब इसमें थर्टी में भी बहुत दो ऑप्शन दे रखे हैं।
आ ये पंगा इसमें
ये दिशा, दिशा में ध्यान रखना है, तो आपको देखना तो है उत्तर की तरफ, लेकिन आपको जाना कहां है, पश्चिम की तरफ जाना है, तब जाके नदी आपको वापस से उत्तर में ले आएगी। तो आपको जाना है, ये दिशा हो गई आपकी पश्चिम, सामने हो गया उत्तर, उत्तर और पश्चिम के मध्य, तो उत्तर से पश्चिम तीस डिग्री,
तीस डिग्री बिल्कुल सही है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन आपका हो गया दोस्तों। आगे चलें, थर्टी नाइन क्वेश्चन निकाले भैया। नदी वाला क्वेश्चन बहुत जोरदार है भाई, एग्जाम आते रहते हैं। चलें साहब इसका मैच कीजिए। ये तो खैर मैच तो वास्तव में बहुत ईजी होता है, लोग तो कहते हैं मैच मुश्किल होता है। तो A dot A dot B equal to zero है तो एंगल क्या है नाइन्टी, तो ए में क्यू आएगा।
नाइनटी,
अब सबसे चेक कर लो ए में क्यू कहाँ है, ए के ऑप्शन है, आंसर हो गया।
एक ही ऑप्शन है।
बात खत्म।
थर्ड,
मैच तक कौन तो आदमी करना आना चाहिए बस, सबसे वो पकड़ो आप कंफर्म आता है। आगे चलो, चले हो जाए शुरू।
एक कण मूल बिंदु से t बराबर जीरो पर पांच आई कैप मीटर प्रति सेकंड वेग से प्रारंभ हो रहा है। एक बल के अधीन x dash y तल में यह गति करता है जो तीन आई कैप प्लस दो जे कैप मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का एक नियत त्वरण उत्पन्न करता है। कण के उस क्षण पर y निर्देशांक क्या होंगे जब इसका x निर्देशांक चौरासी मीटर है।
क्या बात, ये बताया।
तो इसके सिंपल आपको ध्यान देना है कि यहां जो आपको ये त्वरण दे रखा है तो इसमें त्वरण के दो घटक हैं, एक तो x और एक y।
यस, एक भाई आई
आपको x घटक दे रखा है तो x घटक के संगत विस्थापन भी दे रखा है और उसका त्वरण भी दे रखा है, और आपको शुरुआत में बोला गया है इस वेग से चल रहा है और इस वेग में केवल i cap है, तो केवल आपको x घटक दे रखा है।
सही, यस आई है,
तो यदि हम यहां से केवल x घटक की समीकरण लिखें तो x बराबर u x t plus half a x t square, यहां से हम समय निकाल सकते हैं।
yes, एक्स एट्टी फोर लिखो,
x का मान चौरासी,
you x का मान फाइव लिखो, T का टी निकालना है half, half a x का मान फिर तीन लिखो, क्यों भाई, और टी स्क्वायर बस।
ux का मान पांच t plus तीन बिल्कुल टी स्क्वायर। यहां से आप द्विघात समीकरण बन जाएगी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसको आपको सॉल्व करना है जिससे बस t t का मान सिक्स आ जाएगा।
ये थोड़ा मुश्किल काम है। fix आएगा क्या? टी का मान सिक्स आ जाएगा बस।
अब t का मान सिक्स आ गया, अब आपसे समय नहीं पूछा, y पूछा है, तो बिल्कुल सेम समीकरण आपको वापस लगाने बट y के लिए
Why this why this, हाँ ये हम हम बनाते हैं लो y equal to U Y T plus half A Y T square.
t A Y T square, बिल्कुल
U Y zero है, है ही नहीं। हाफ ए वाई कितना डियर, दो, टी कितना है छह, तो छह छह छत्तीस, आंसर क्या आ गया छत्तीस।
ए वाई दो छः छत्तीस।
ये बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है भाई अपने आप में। चलो बोर्ड साफ करें डियर, आगे चले। अब अगला क्वेश्चन देखिए अपना, ये फिर आ गया, पढ़े इसको आप।
एक प्रक्षेप I x i cap plus y j cap metre प्रति सेकंड प्रारंभिक चाल से प्रक्षेपित किया गया है। यदि प्रक्षेप की परास कॉमा अधिकतम इसकी अधिकतम ऊंचाई की दुगनी है, परास जो है वो ऊंचाई की दुगनी है, तो आपको x और y में संबंध निकालना है।
यस, परास का फॉर्मूला क्या होता है, रेंज का फॉर्मूला क्या?
परास का फॉर्मूला लिखते हैं r equals to two u x u y upon g,
yes शाबाश। ये इस इस फॉर्म में याद होना बहुत जरूरी है, ये ये इस फॉर्म में याद होना बहुत जरूरी है।
और हाँ
हाँ
इसमें ux और uy दोनों घटक आ जाते हैं।
यस,
और अधिकतम ऊंचाई का भी सूत्र इसी पदों में याद कर लीजिए, uy का square upon two जी
हाँ yes। अब कहता है परास जो है वो अधिकतम ऊंचाई का दुगना है, बस आ जाओ।
दुगना है,
तो सही कर रहा हूं भाई Sukhdev sir?
बिल्कुल
बिल्कुल बिल्कुल
U x U y g equal to two
H हो जाएगा U X
U y square upon two g.
two G
G से जी काट दो, टू से टू काट दो, यू वाई से एक you आई काट दो, तो आपका क्या बच गया
टू से two u y u y equals to two u x, और यू वाई का मान है आपका y,
x. U y equal to आ गया dear to you x. Yes, अब आगे चलो,
u y का मान y है और you x का मान।
यू वाई का मान y है और इसका मान two x, y equal to two x, y equal to two x. Okay dear, आगे चलो, सही सही हो गया। फोर्टी टू में आ जाओ, हो जाओ शुरू।
दो सदिश ए वेक्टर तथा बी वेक्टर के मध्य कोण थीटा है, जिनका परिणामी आर वेक्टर है, जो ए वेक्टर के साथ अल्फा कोण बनाता है। यदि ए वेक्टर तथा बी वेक्टर की दिशाएं आपस में बदलती हैं तो
तो भैया परिणामी, तो परिणाम देखो, दिशा बदलने से परिमाण तो चेंज नहीं होगा, केवल परिणामी की दिशा बदल जाएगी।
दिशा समान
तो क्या कहता है, परिणामी समान होगा, परिमाण में दोनों समान होंगे। बोलो हाँ है ना, परिमाण दोनों समान होगा, क्योंकि A one square plus A two square वो तो वही रहने वाला है, परिणाम चेंज नहीं होगा, केवल चेंज क्या होगा,
नहीं होगा दिशा।
डायरेक्शन से
एक क्रिकेट की गेंद तीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से तीस डिग्री पर प्रक्षेपित किया जाता है। गेंद द्वारा धरातल पर वापस आने में लिया गया समय क्या है?
समय क्या है।
तो सिंपल सा बच्चों इसमें सूत्र है टाइम ऑफ फ्लाइट, जिसको हम बोलते हैं उड्डयन काल, two u sine theta by g,
यस, उड्डयन काल two u sine theta by g, बहुत simple, two u sine theta by g. तो टू you बोले तो थर्टी, sine thirty बोले तो वन बाई टू, ये बोले तो दस, उत्तर थ्री आंसर आ गया।
thirty जस तीन, बिल्कुल।
ओके डियर, आगे चले थर्टी फोर पे चले।
Forty four, thirty four sorry forty four आ जाए।
दो प्रक्षेप
ये तो यार दुनिया सबसे सिंपल क्वेश्चन है, इसमें वो एंगल अलग अलग है ना, तो इस अलग प्रास तो सेम होगी, ऊंचाई अलग अलग होगी, तो उनकी प्रास समान होगी।
सेम होती है,
सही है, सही हो गया, फर्स्ट सही हो गया आपका।
बिल्कुल
चलो आगे चले सर, बिल्कुल अगले में चले।
दोनों,
और उनसे एक क्वेश्चन मैं करता हूँ, देखो ए की वैल्यू है ए सदिश, बी पर प्रक्षेप है। देखो ऐसे मत करो, ये आप इधर क्या लो बी, इधर क्या लो ए, और अगला कहता है ए का बी पर प्रक्षेप, ये कंपोनेंट्स, ये कौन होगा, ए कोस थीटा।
बिल्कुल A cos theta,
तो हमें क्या चाहिए, A cos theta चाहिए ना। अब याद करो, आप जानते हो dear A dot B equal to क्या होता है, ए बी कोस थीटा।
cos theta
मुझे क्या चाहिए, ए कोस थीटा। क्या चाहिए मुझे, ए कोस थीटा। तो what is A cos theta? A cos theta है A dot B upon B का एम्पलीट्यूड। अब गुणों आई को आई से गुणा कितना हुआ भैया, चार।
चार
ये तेरा माइनस माइनस जे कितना हो गया, प्लस आठ, जे तेरा जीरो हो गया।
आठ,
ए का परिमाण कितना भैया, पांच रूट पांच। बी का लिखना है, इस, इस बी का लिखना है, तो बी क्या आ गया भैया, जरा बोलना, सोलह सोलह और प्लस कितना है उनचास, तो ऊपर कितना पुत्र बारह है, तो सोलह सोलह कितना हुआ
बी का लिखना है, हाँ सोलह सोलह उनचास उनचास, नीचे हो गया इक्यासी, नौ बारह बटे,
इक्यासी हो गया, के बाद कितना हो गया नौ, बारह बटे नौ। इसमें ध्यान दें बच्चे, बी पर ए का प्रक्षेप, बी पर ए, ये क्या बनेगा ए कोस थीटा। तो अब क्या निकालना है, ए कोस थीटा। तो A dot B equal to A B cos theta, तो ए कोस थीटा क्या हो गया, A dot B upon B का एम्पलीट्यूड। बोलो हाँ या ना।
बिल्कुल।
तो कुछ तरीके बड़े अच्छे बने हुए दिमाग में शुरू से। आगे चले, forty six
दो सदिशों ए वेक्टर तथा बी वेक्टर के परिणामी का परिमाण P है, यदि B उल्टा कर दिया जाए तो परिणामी का परिमाण Q है। P square plus Q square का मान क्या होगा?
plus Q square क्या होगा, शुरू हो जाओ।
सबसे पहले हम निकालते हैं P, तो P है आपके दोनों सदिशों का जोड़, तो ये हो जाएगा A square plus B square plus two A B cos theta.
Yes yes plus two A B, yes, root करें, रूट कर दो इसका, चलो रूट कर दो, एक ही बात है।
अब यदि हम बिल्कुल यदि हम किसी भी एक सदिश को उल्टा कर देते हैं तो दोनों सदिशों के मध्य कोण जो है एक सौ अस्सी माइनस थीटा, तो Q आ जाएगा
पाई कोण क्यू माइनस कर दो, A square
A square plus B square minus two A B cos theta.
two A B cos theta, बस
अब हमसे दोनों के स्क्वायर का जोड़ पूछा है, स्क्वायर का जोड़ करेंगे अंडर रूट हट जाएगा,
ठीक है, ये कट जाएगा, two A square plus B square बचेगा, फर्स्ट आंसर हो गया। आगे चलो,
ठीक है।
फिर चलो,
नेक्स्ट, दो कणों को समान बिंदु से समान ऊर्ध्वाधर तल में एक साथ फेंका जाता है, दोनों की चालें भिन्न भिन्न है तथा क्षैतिज के साथ भिन्न भिन्न कोणों पर फेंका गया है।
एक के द्वारा अनुसारित पथ दूसरे के द्वारा देखने पर है। आपके सामने चार ऑप्शन है।
बिल्कुल
सबसे सिंपल क्वेश्चन है क्योंकि इसके अंदर दोनों अपने अपने, यदि हम जमीन से देखें तो दोनों के पथ तो होंगे प्रक्षेप पे, ये भी प्रक्षेप होगा और अगला वाला भी प्रक्षेप होगा, लेकिन एक के रेस्पेक्ट में दूसरे को देखेंगे तो वो बनेगा सरल रेखा,
यस सर, बहुत बड़ा क्वेश्चन है। वो हमेशा क्या रहेगा? स्ट्रेट लाइन रहेगा।
स्ट्रेट लाइन रहेगा,
ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वही बात है, बताओ कौन सा क्वेश्चन है। एक चलती ट्रेन में आप बॉल छोड़ दो तो आपको तो बॉल दिखाई देगी सरल रेखीय, पर बाहर खड़े बॉल दिखाई देगी पैराबोलिक।
सरल रेखा परवलय, बिल्कुल वही
वही क्वेश्चन है,
क्योंकि दोनों का एक्सेलरेशन जी हो जाएगा और तो ए रिलेटिव जीरो हो जाएगा।
जी हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, सीधी सी बात है,
ए रिलेटिव जीरो जाएगा, तो जिसके कारण से ये परवलय बनता है वही खत्म हो जाएगा।
खत्म हो जाएगा। चले आगे चले।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि a vector two i cap minus three j cap minus k cap तथा बी वेक्टर चार आई कैप माइनस छह j cap minus two k cap है तो निम्न में से कौन सा कथन सही है?
देखो सबसे पहला ए और बी समान सदिश है, मतलब ही नहीं है। लंबवत है तो लंबवत डॉट करो, तो डॉट करें तो ये कितना है, चार दूनी आठ, और सारे नहीं हो सकता।
धनात्मक, सब धनात्मक नहीं है, नहीं हो सकता, ये लग सकता है, उसके लिए आपको देखना पड़ता, दो से गुना कर,
ए तथा बी समानांतर है, समानांतर हो गया, हो गया, इसको दो से गुणा कर दो, चार छह दो हो गया ना, समानांतर हो गया, सीधी सी बात।
बिल्कुल।
Thank you. आगे चले, फोर्टी नाइन
एक प्रक्षेप की अपनी अधिकतम ऊंचाई पर चाल इसकी प्रारंभिक चाल की रूट तीन बटे दो गुना है।
दो है।
यदि प्रक्षेप की परास इसके द्वारा प्राप्त अधिकतम ऊंचाई की p गुना हो तो p का मान ज्ञात करना है।
I think ये आप फ्रेम में आ जाओ, I think ये सारा खेल फॉर्मूले पे है। ये फॉर्मूले आपको याद है तो कोई मुश्किल है, फॉर्मूले याद नहीं है तो फिर वहां पंखा ले देखते रहो। भाई साहब कहता है, क्या कह रहा है कि the speed of a projectile at its maximum height is root three by two times its initial speed.
बिल्कुल
तो इनिशियल स्पीड क्या होती है?
u,
you लिखे
सबसे पहले तो initial speed u,
you. अब वो क्या कहता है, अधिकतम ऊंचाई पे इसकी चाल प्रारंभिक, अधिकतम ऊंचाई चाल क्या होती है? U u cos theta, बस ये बचती है केवल।
u cos theta,
ये क्या है? प्रारंभिक चाल की, एक मिनट एक मिनट पुत्र, प्रारंभिक चाल की रूट
रूट तीन बटा दो
root तीन,
थ्री बाई टू है।
बिल्कुल बिल्कुल
ये तो मल्टीप्लाई करूंगा, ये लो जी, ये कितना बच गया, तीस, थर्टी डिग्री।
थर्टी डिग्री,
किस पे फेंका आपने? थर्टी डिग्री पहुंचा, फेंका।
तीस डिग्री आ गया।
अब आप क्या कहें, अधिकतम क्या पूछा है, अधिकतम ऊंचाई, वो क्या होती है? U square sine square theta by two g, सही कर रहा हूं?
लेकिन उसने वही पूछा, यदि प्रक्षेप की परास इसके द्वारा प्राप्त अधिकतम ऊंचाई की p गुना है, परास और ऊंचाई का अनुपात पूछा है,
इसके द्वारा अच्छा प्रास के साथ लिया है, अनुपात पूछा है तो हमारी बात को काट देते हैं जी। ये लो, अब आ जाओ, वो तो थीटा तो बड़ा कितना आ गया, थर्टी डिग्री आ गया।
तीस डिग्री आ गया।
अब आप लिखो,
इसका एक डायरेक्ट सूत्र है एन सी ई आर टी के अंदर, वो है फोर एच बराबर are tan theta.
यस बिल्कुल है, अब बिल्कुल फिट है, बस वही लेना है, वही फॉर्मूला है, लेना ही वही है।
बस एंगल आपका आ चुका है।
आ गया
आपसे पूछा है इसकी परास और अधिकतम ऊंचाई, मतलब are upon H पूछा है, तो यहां से आपका आ जाएगा are upon H बराबर चार बटे tan theta, tan thirty, one by root three, root three ऊपर गया, चार रूट थ्री आंसर।
ten thirty, आंसर कौन सा आ गया आपका?
थर्ड
थर्ड आ गया डियर। तो बिल्कुल कहां तक पहुंच गए अपन लोग?
forty nine.
Forty nine पहुंच गए। ये लो इसी के साथ समाप्ति की ओर आ गए भैया, पचास पे आ जाओ।
एक एक खिलाड़ी एक गेंद को बीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से इस प्रकार किक मारता है कि इसका परास अधिकतम हो जाए। किक की दिशा में चौबीस मीटर दूर एक दूसरा खिलाड़ी किक मारने के समान क्षण पर समान दिशा में दौड़ना शुरू करता है। यदि वह गेंद के धरातल पर पहुंचने से तुरंत पहले गेंद को पकड़ लेता है तो उसे किस वेग से दौड़ना चाहिए?
फिर ये <clears throat> last question है, बहुत ढंग से बात कर, देखो आप मेरी बात ध्यान सुनो इस पे। ये क्या कह रहा है डियर कि एक खिलाड़ी एक गेंद को बीस मीटर पर सेकंड की चाल से इस प्रकार किक मारता है कि इसकी परास अधिकतम हो जाए। दोस्तों परास अधिकतम होने का
थीटा बराबर पैंतालीस
पैंतालीस डिग्री, तो आप आर पे आओ एक मिनट। Are equal to क्या होता है? तो परास मैक्सिमम क्या होती है? U square
upon u square sine u square sine
sine two theta
hmm
two theta upon
upon g.
Ji
U square क्या है डियर बोलना?
ट्वेंटी
चार सौ हो गया। साइन टू थीटा कितना हो गया? एक।
एक हो जाएगा
जी कितना है? दस। बोलो सही कर रहा हूं सर?
बिल्कुल।
आर है चालीस मीटर, ये चालीस मीटर दूर जाके गेंद गिरेगी। ठीक है डियर। किक की दिशा में चौबीस मीटर दूर एक दूसरा खिलाड़ी किक मारने के समान समान दिशा में एक आदमी कहां खड़ा है? चौबीस मीटर पे।
चौबीस मीटर,
इसको कितना चलना पड़ेगा? सोलह मीटर।
सोलह सोलह
कितना चलना पड़ेगा इसको? सोलह मीटर। तो किस वेग से दौड़ना स्टार्ट करें? ठीक है डियर, किस वेग से दौड़ना स्टार्ट करें? तो वेग बराबर दूरी बटा समय।
समय समय चाहिए
चाल बराबर तो डिस्टेंस बराबर
हाँ वो करो, वेग बराबर दूरी, दूरी की सोलह क्या, दूरी बटा समय, समय चाहिए इसका अपने को।
सोलह समय, अब समय चाहिए बस,
टी टोटल आ जाएगा, टी बराबर two u sine theta minus
time of हाँ
yes, अब टी टोटल निकाल लो, वो तो एक ही बात है, वो दौड़े से वो गेंद तो एक साथ होगी।
एक साथ
वो टी क्या होता है बोलो? Two two u sine theta upon g.
u sine theta
फिर वही बात करना चाहूंगा आपसे मैं, यू बोले तो पुत्र ट्वेंटी
बीस
twenty पैंतालीस एक बटे रूट दो
और साइन कितना है फोर्टी फाइव, एक बटा रूट दो, जी कितना होता है दस, तो ये तेरा दो चार बटा रूट दो, चार बटा रूट दो, तो ये तेरा क्या है सोलह बटे चार बटा रूट दो, उत्तर क्या आ गया चार रूट दो।
रूट दो बटे चार चार रूट दो।
तो दोस्तों ये आपके पचास क्वेश्चन हो गया। हाँ तो दोस्तों ये पचास क्वेश्चन पूरे सोल्व हो गए, तो हम तीनों साथ में मिलकर आपको पूरा सॉल्यूशन दिया। आगे मैं कहना चाहूंगा कि इन सब के सॉल्यूशन आपको मिले यूट्यूब पे, आप देखें, अगले टेस्ट देख लें, आप स्क्रीन दिखाई जाए। दोस्तों ये आप देखें इको फिजिक्स के आपके छह टेस्ट है, चलेंगे चौबीस मार्च तक। उसके बाद DIAMOND Test Series जो चलेगी चार मई तक। और इसके अलावा एक बहुत बड़ी गिफ्ट दो हज़ार तेरह से दो हज़ार बाईस तक के NEET के पीवाईक्यू प्रश्नों का टॉपिक वाइज सोलह वीडियो हम आपको बाईस मार्च से लेकर पंद्रह अप्रैल के बीच अपलोड करेंगे और एक सिस्टम बना के दे देंगे, एक टाइम टेबल बना के दे देंगे कि किस दिन कौन सा वीडियो आएगा, ताकि आप उसके अकॉर्डिंग अपना रिवीजन स्टार्ट कर सकते हैं। नमस्कार, जुड़े CLC के साथ, जय CLC.